मेरी बधाई कबूल फरमाइए वकील साहब, वो संकोचपूर्ण स्वर में बोला, केस का हल खोज निकालने में आपने वाकई कमाल कर दिखाया है, लेकिन मेरी तुच्छ राय में केस का एक पहलू ऐसा है जिस पर आपने कतई रोशनी नहीं डाली है। आपने उद्देश्य का कोई जिक्र नहीं किया। हर काम का कोई उद्देश्य होता है, इसीलिए जाहिर है कि इस कत्ल का भी होगा। आपने ये स्पष्ट नहीं किया कि जिस औरत का तलाक के जरिए अपने पति से पीछा छूट जाना महज वक्त की बात थी, वो एकाएक उसकी मौत की ख्वाहिशमंद क्यों कर उठी? क्या उसे ये अंदेशा था कि वो तलाक का मुकदमा हार जाने वाली थी? उसे तलाक हासिल नहीं होने वाला था? बिल्कुल नहीं, दासानी बोला, बरखुरदार, उसे तो उल्टे ये अंदेशा था कि वो मुकदमा जीत जाने वाली थी, उसे तलाक हासिल होके रहना था, इसीलिए वो अपने पति की मौत की ख्वाहिशमंद हो उठी थी। मैं कुछ समझा नहीं। मैं समझाता हूँ। देखो, मैंने शुरू में ही कहा था कि दुष्यंत परमार से संबंधित कुछ बातें ऐसी थी जिन्हें सिर्फ मैं जानता था और जो मुझे केस के हल तक पहुंचाने में मेरी बहुत मददगार साबित हुई थी। अब मैं बताता हूं कि ऐसी एक अहमतरीन बात क्या थी। इतना तो आप जानते ही हैं कि पिछले दिनों दुष्यंत परमार और मेरी बेटी विभा की शादी की अफवाह शहर में खूब गर्म थी। उन्हीं दिनों परमार एक बार मेरे पास आया था और तब उसने मेरी बेटी से शादी करने के लिए मेरी रजामंदगी चाही थी। बकौल उसके, अपनी बीवी से तलाक होते ही वो मेरी बेटी से शादी कर लेना चाहता था। तब उसी ने मेरे पर यह तथ्य उजागर किया था कि उसकी बीवी असल में वो तलाक नहीं होने देना चाहती थी और उसमें वो हर मुमकिन अड़ंगा लगा रही थी। देर से आजिज आकर उसने अपनी बीवी को माली लालच दिया था जो कि कारामद साबित हुआ था। लेकिन परमार कोई दौलतमंद आदमी नहीं था। उसके पास या तो नैनीताल में कुछ जमीन जायदाद थी और या फिर उसकी मोटी रकम की लाइफ इंश्योरेंस थी। बकौल परमार, तलाक के बदले में उसने वो सब कुछ अपनी पत्नी के नाम पर देना कबूल कर लिया। यूं सब कुछ बीवी ही समेट कर ले जाती तो आपकी बेटी को क्या दे पाता वो? कुछ भी नहीं। और ये बात उसने मेरे सामने अपनी जुबानी कबूल की थी। लेकिन वसीयत तो कभी भी तब्दील की जा सकती है। परमार ने अपनी बीवी को ये कहकर भरमाया था कि वसीयत अगर रजिस्टर्ड हो तो तब्दील नहीं की जा सकती। हकीकत सिर्फ ये है कि ऐसी वसीयत साधारण वसीयत से कैंसिल नहीं होती। रजिस्टर्ड वसीयत को कैंसिल करने के लिए रजिस्टर्ड वसीयत ही चाहिए होती है। बाद में ये बात किसी ने पार्वती परमार को सुझा दी होगी। उसे दिखाई दे रहा होगा कि तलाक होते ही परमार अपनी वसीयत भी बदल देगा और वो दो तरफा बेवकूफ बन जाएगी। कहने का मतलब यह है कि पार्वती को मोटा आर्थिक लाभ तभी हो सकता था जबकि वसीयत बदले बिना दुष्यंत परमार परलोक सिधार जाता।
और साहबान, ऐसा ही इंतजाम बड़ी चतुराई से उस औरत ने किया। उसका लालची चरित्र तो इसी बात से उजागर हो जाता है कि उसने वसीयत की रिश्वत की कीमत में तलाक की हामी भरी और वो रिश्वत हाथ में निकली जाती पाकर उसने कत्ल का इरादा बनाया। Ladies and gentleman, monetary gain, आर्थिक लाभ था कत्ल कर उद्देश्य। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरे से सहमत होंगे। उद्देश्य आपने, मैजिस्ट्रेट साहिबा बोली, एकदम सही बयान किया है। चॉकलेट्स का जिक्र आपने नहीं किया, जासूसी उपन्यासकार बोला। आप ये बताइए कि जहर वाली चॉकलेट्स पार्वती परमार इलाहाबाद से तैयार करके अपने साथ लाए या दिल्ली पहुंचकर उसने उनका इंतजाम किया? ये कोई अहम बात नहीं, दासानी लापरवाही से बोला, खुद चॉकलेट ही कोई अहम मुद्दा नहीं। ये आप ठीक नहीं कह रहे। आखिर चॉकलेट ही तो वो कड़ी है जो कातिल का कत्ल में इस्तेमाल हुए हथियार से रिश्ता जोड़ती है। ऐसा तब माना जाता जब वो चॉकलेट उपलब्ध करना कोई कठिन काम होता या इस्तेमाल में लाया गया जगह कोई दुर्लभ और अनुपलब्ध किस्म का होता। ये पहले ही स्थापित हो चुका है कि नाइट्रोबेंजीन नाम का जहर, जो कि कत्ल के लिए इस्तेमाल किया गया था, कन्फेक्शनरी और डाई एंड केमिकल इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने वाली आम आइटम है जो कि किसी को भी आम उपलब्ध है। चलिए मान ली आपकी बात, अशोक प्रभाकर बड़े इत्मीनान से बोला, आपकी थ्योरी पर अब मैं एक और एतराज पेश करता हूँ। वो भी बोलो। वकील साहब, अपनी थ्योरी से वास्तव में आपने पार्वती परमार के खिलाफ कुछ भी साबित नहीं किया है। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? आपने सिर्फ उद्देश्य स्थापित किया है और अवसर स्थापित किया है। इन दो बातों से ही कत्ल का केस साबित नहीं हो जाता। किसी की कत्ल की नीयत हो सकती है, उसे कत्ल करने का मौका भी हासिल हो सकता है, फिर भी जरूरी नहीं कि उसने कत्ल किया हो। आपने वसीयत का जिक्र करके ये साबित करके दिखाया कि पार्वती परमार के पास कत्ल का उद्देश्य था। लखनऊ में उसकी जगह उसके हेयर ड्रेसर की मौजूदगी से आपने स्थापित कर दिखाया कि कत्ल का अवसर उसके पास था, लेकिन ऐसी एक भी बात आपने नहीं कही, ऐसा एक भी सबूत आपने पेश नहीं किया जो ये जाहिर करता हो कि वास्तव में भी कत्ल उसी ने किया था। एजेक्टली छाया प्रजापति तनिक उत्तेजित स्वर में बोली, मैं खुद यही कहने जा रही थी। हकीकतन जो कुछ दासानी साहब ने कहा है वो सिर्फ शक की सुई ही पार्वती परमार की ओर घुमाने के लिए काफी है, उसे निर्विवाद रूप से अपराधी सिद्ध करके सजा दिलाने के लिए काफी नहीं है। मेरी अदालत में अगर ऐसा कोई केस पेश होता तो मैं यकीनन मुजरिम को संदेह लाभ देकर छोड़ देती। मैं तो ये तक कहने को तैयार हूँ कि आपने जैसे तैसे कत्ल का कोई हल निर्धारित समय में क्राइम क्लब के सामने पेश करने की खातिर जबरन अपनी थ्योरी में पार्वती परमार को फिट कर लिया है और ऐसा करके आप उसके साथ भारी जाति कर रहे हैं। आपकी जिरह में दम हो सकता है, आखिर आप नामी वकील हैं और तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर अपने हक में कर दिखाने की कला में माहिर हैं, लेकिन मेरी जाति राय ये है कि जो कुछ आपने कहा है वो भ्रांतिपूर्ण है और उससे जो नतीजा आपने निकाला है वो गलत है। लेकिन कैसे कैसे गलत है? कैसे वैसे मुझे नहीं मालूम, लेकिन मेरा दिल गवाही दे रहा है कि आपका निकाला नतीजा गलत है।
दिल गवाही दे रहा है, दासानी ने व्यंग्यपूर्ण स्वर में दोहराया। एक बात तो मैं भी कहना चाहता हूँ, सभापति विवेक आगाशे बोला, फर्जी चिट्ठी के लिए जिस तरीके से आपने अपराधी को सोराबजी एंड सन्स के लेटरहेड का कागज हासिल बताया है, वैसे तो वो कागज हजारों लोगों को उपलब्ध हो सकता है। सोराबजी एंड सन्स में फिक्सड डिपॉजिट कोई भी करा सकता है। खुद मेरा ऐसा फिक्सड डिपॉजिट उस कंपनी में है। दासानी साहब की ये बात हम मान लेते हैं कि जाली चिट्ठी असली चिट्ठी पर से मूल इबारत हटाकर उसकी जगह नई इबारत टाइप करके तैयार की गई थी, लेकिन हत्यारा कोई भी होता, चिट्ठी पैदा करने का उसने यही रास्ता अख्तियार किया होता। फिर ये सबूत वाहिद पार्वती परमार के खिलाफ ही किस लिए? पार्वती परमार की सोराबजी एंड सन्स में एफ डी होना महज इत्तफाक की बात हो सकती है। इसे उसके खिलाफ पुख्ता सबूत का दर्जा कैसा दिया जा सकता है? क्योंकि दासानी गरज कर बोला, उसी के पास कत्ल का तगड़ा उद्देश्य भी है। वो भी इत्तफाक है। जब सब कुछ इत्तफाक है तो इत्तफाक से ही ये कबूल कीजिए कि वो ही कातिल है। हमारे कबूल कर लेने से कोई कातिल साबित नहीं हो जाने वाला। कोर्ट में अपराधी का अपराध साबित करके दिखाया जाना होता है। Accused है to be proven guilty beyond all reasonable doubts, Chhaya Prajapati बोली। वो पुलिस का काम है, दासानी पूर्ववत गरजता हुआ बोला, मेरा काम संभावित कातिल की तरफ मजबूत इशारा करना था जो कि मैंने बमय सबूत कर दिखाया है। Mister Dasani, crime reporter Ruchika Kejriwal बोली, आप इस बात का कोई सबूत नहीं पेश कर सके हैं कि कत्ल के वक्त के आसपास पार्वती परमार दिल्ली में थी, लेकिन मैंने ये साबित करके दिखाया है कि वो उस वक्त लखनऊ में नहीं थी, जबकि वो कहती है कि वो वहां थी। ऐसी दलीलें सिर्फ जासूसी नावलों में चलती हैं जनाब, कि कोई एक जगह नहीं था तो वो जरूर दूसरी जगह था, जबकि हकीकतन वो किसी तीसरी, चौथी, दसवीं, सौवीं, हजारवीं जगह भी हो सकता था। ये जासूसी उपन्यासों के जासूस का काम होता है कि जब उसके सामने दो बंद लिफाफे ये कहकर रखे जाते हैं कि एक में रखी पर्ची पर हाँ लिखा है और दूसरी में रखी पर्ची पर न लिखा है, वो एक लिफाफा खोलकर उसमें हाँ की पर्ची पाता है तो दूसरा लिफाफा खोले बिना ही वो घोषित कर देता है कि उसमें न की पर्ची होगी, जबकि हकीकतन हो सकता है कि दूसरे लिफाफे में भी हाँ की ही पर्ची हो, उसमें कोरा कागज हो या उसमें कुछ भी न हो। जासूसी उपन्यासों का नायक उन तीन संभावनाओं पर विचार नहीं करता, वो उनमें से केवल उस संभावना पर विचार करता है जिस पर कि अपनी कहानी की जरूरत के मुताबिक उसका सृजनकर्ता उससे विचार करवाना चाहता है। Am I right, mister Prabhakar? Ashok Prabhakar ने बड़ी धूर्तता से मुस्कराते हुए सहमति में सिर हिलाया और बोला, मेरी राय में तुम्हें जासूसी उपन्यास लेखन के क्षेत्र में अपने जौहर दिखाने चाहिए।
मैंने ऐसा किया तो आपका क्या होगा? तो मैं जासूसी उपन्यास लिखने छोड़कर अखबार की नौकरी कर लूँगा, जो कि हम दोनों के लिए बुरा होगा। अशोक प्रभाकर हंसा। बहरहाल, रुचिका केजरीवाल आगे बढ़ी। अपनी थ्योरी में मिस्टर दासानी भी मिस्टर अशोक प्रभाकर के जासूसी नावलों के नायक जैसा ही रवैया अख्तियार कर रहे हैं। ये भी एन वैसे ही दावा कर रहे हैं कि क्योंकि पार्वती परमार लखनऊ में नहीं थी, बल्कि यूँ कहिए कि लखनऊ के अवध होटल में नहीं थी, इसलिए वो दिल्ली में थी। ऐसी ही एक और बात भी है जो काबिल गौर है। वो क्या? दासानी अनमने स्वर में बोला। आपने चिट्ठी पर तो बहुत रिसर्च की, ये पता लगाने में कमाल कर दिखाया कि वो एक इबारत को मिटाकर उस पर दूसरी इबारत टाइप करके तैयार की गई थी। लेकिन मिस्टर दासानी, क्या आपने टाइपशुदा चिट्ठी की टाइपराइटिंग को भी महत्व दिया? क्या आपने ये पता लगाने की कोशिश की कि जिस टाइपराइटर पर वो चिट्ठी टाइप की गई थी, वो किस किस्म का था, कहाँ उपलब्ध था और किसकी मिल्कियत था? मेरे पास इतनी बारीकी में जाने का वक्त नहीं था, लेकिन इस काम को बाद में पुलिस भी अंजाम दे सकती है। और अगर पुलिस की तफ्तीश से ये जाहिर हुआ कि जिस टाइपराइटर पर वो चिट्ठी टाइप की गई थी, उसके साथ पार्वती परमार का कोई दूर दराज का भी रिश्ता जोड़ना मुमकिन नहीं था, तो फिर आपकी थ्योरी का क्या होगा? ऐसा नहीं होगा। पार्वती परमार का ऐसे टाइपराइटर से रिश्ता जरूर निकलेगा। न निकला तो जरूर निकलेगा। न निकला तो? रुचिका जिद भरे स्वर में बोली। अगर तो तो ही करनी है, दासानी चिढ़कर बोला, तो मैं कह देता हूं कि अगर निकल आया तो। आप पार्वती परमार को जानते हैं? नहीं। कभी मुलाकात का इत्तफाक नहीं हुआ? नहीं। कभी टीवी पर देखा होगा। मैं टीवी नहीं देखता। किसी से कभी उसकी बाबत सुना भी नहीं। नहीं। क्या कहना चाहती हो? यही कि तभी आपने उसे अपनी थ्योरी में एक दौलत की दीवानी ऐसी औरत के रूप में चित्रित किया जो कि दौलत की खातिर कुछ भी कर सकती है, अपने पति का कत्ल भी। तो क्या हुआ? पार्वती परमार तो ऐसी औरत नहीं, मिस्टर दासानी। आप उसे जानते होते तो आप भी ये भी कहते। तुम जानती हो उसे? खूब अच्छी तरह से। इतना ज्यादा जानती हूँ कि मेरी कहीं एक ही बात आपकी मुकम्मल थ्योरी की बुनियाद हिला के रख सकती है। ऐसी क्या बात है? ऐसी बात यह है, वकील साहब की कत्ल के वक्त के आसपास मैं भी लखनऊ में थी और शुक्रवार 16 नवंबर को दोपहर बाद जिस वक्त चॉकलेट वाला पार्सल जनपद के एक लीटर बॉक्स में डाला गया बताया जाता है, उस वक्त मैं गोमती की किनारे शहीद स्मारक के सामने पार्वती परमार के साथ खड़ी थी। दासानी जैसे आसमान से गिरा। उसका निचला जबड़ा लटक गया और वो हकबकाया सा रुचिका केजरीवाल का मुंह देखने लगा। मुझे अफसोस है, रुचिका बोली कि ये बात मैंने पहले छिपा कर रखी, लेकिन पहले मैं ये देखना चाहती थी कि आप पार्वती परमार के खिलाफ किस किस्म का केस खड़ा करने में कामयाब होते थे। वैसे केस आपने यकीनन बहुत बढ़िया गढ़ा और इसके लिए आप बधाई के हकदार हैं। पार्वती परमार की लखनऊ में ही मौजूदगी की असलियत मुझे मालूम ना होती तो आपकी थ्योरी की एक्यूरेसी पर मुझे भी यकीन आ गया होता।
लेकिन लेकिन ये कैसे हो सकता है? अगर वो खुद भी लखनऊ में ही थी तो क्यों उसकी हेयर ड्रेसर रुथ उसके नाम से होटल में ठहरी? क्योंकि अपने पति से बिगड़ जाने के बाद माला लेकर जोगन बन जाने का इरादा उसका नहीं था। क्योंकि तलाक के बाद नई शादी करने को उतावला सिर्फ दुष्यंत परमार ही नहीं था। फर्क सिर्फ इतना था कि दुष्यंत परमार अपने अफेयर्स को छुपाकर रखना जरूरी नहीं समझता था, जबकि पार्वती चाहती थी कि फिलहाल उसके अफेयर की भनक किसी को न लगे, खासतौर से उसके पति को, जो कि तलाक के केस में उसकी बेवफाई की दुहाई देकर हर्जे खर्चे की जिम्मेदारी से निजात पाने की कोशिश कर सकता था। दासानी साहब, पार्वती ने कत्ल करने के लिए दिल्ली आने के लिए नहीं, अपने लव अफेयर पर पर्दा डालकर रखने के लिए रुथ की सहायता से ये स्थापित किया था कि वो होटल अवध में ठहरी हुई थी, जबकि असल में वो लखनऊ में कहीं और अपने प्रेमी की बाहों में थी। अब बोलिए, अब क्या कहते हैं आप? दासानी से कुछ कहते न बना। फिर मीटिंग बर्खास्त हो गई।
छाया प्रजापति ने नाक से अपना चश्मा उतारकर रुमाल से अच्छी तरह से रगड़ा और फिर उसे वापस नाक की फोगी पर टिका लिया। अपने चश्मे में से उसने अपने श्रोताओं पर निगाह डाली। कत्ल का जो हल उसने निकाला था, उससे वो पूर्णतया संतुष्ट थी। उसकी निगाह में उसकी थ्योरी परफेक्ट थी। Are you ready madam? सभापति आगाशे बोला। छाया प्रजापति ने बड़ी गंभीरता से सहमति में सिर हिलाया, अपने नोट्स के पन्ने फड़फड़ाए और फिर बोलना आरंभ किया। सभापति महोदय, केस का हल तो मैंने निकाल किया है, लेकिन हकीकत यह है कि उस हल ने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया है। पिछली सारी रात मैं सो न पाई और मुझे ऐसा महसूस होता रहा कि क्राइम क्लब के सामने अपनी थ्योरी पेश करने की नहीं, बतौर मैजिस्ट्रेट किसी मुजरिम को फांसी की सजा सुनाने की बदमजा जिम्मेदारी मेरे सिर पर थी। यानी कि आप केस का हल निकाल चुकी हैं और अपराधी को पहचान चुकी हैं? जी हाँ, छाया दृढ़ स्वर में बोली। Very good. मेरी राय में ये केस प्रेम तिकोन का है। प्रेम तिकोन में दो ही संभावनाएं होती हैं, एक पुरुष दो स्त्रियां, या एक स्त्री दो पुरुष। यानी कि तिकोन के दो कोने तो एक तरह से पूर्व निर्धारित है। इन दो कोनों में से एक पर पुरुष का और दूसरे पर स्त्री का होना लाजमी है। बाकी बचे तीसरे कोने पर या एक पुरुष हो सकता है या एक स्त्री। मेरी थ्योरी के प्रेम तिकोन के एक कोने पर तो निर्विवाद रूप से दुष्यंत परमार विराजमान है। दूसरे कोने पर, जैसा कि मैंने पहले ही कहा, एक स्त्री का होना अवश्यंभावी है और तीसरे कोने पर स्त्री या पुरुष कोई भी हो सकता है। अपनी तफ्तीश द्वारा मैं ये स्थापित कर चुकी हूं कि तीसरे कोने पर स्त्री का नहीं, पुरुष का दखल है। यानी कि मिस्ट्री राइटर अशोक प्रभाकर बोला, आपका प्रेम तिकोन एक स्त्री और दो पुरुषों से बना है? जी हाँ, यहां मैं एक बात स्पष्ट कर देना चाहती हूं कि मैं जरूरी नहीं मानती कि प्रेम तिकोन प्रेम करने वालों द्वारा ही बनता है। जरूरी नहीं कि ये तिकोन पति पत्नी और वो वाला हो या प्रेमी प्रेमिका और अन्य प्रेमी या अन्य प्रेमिका वाला हो। तिकोन का वो वाला तीसरा कोना कोई बाप हो सकता है, कोई भाई हो सकता है, कोई बेटा हो सकता है, कोई बेटी हो सकती है, कोई भी हो सकता है।
बड़ी अनोखी बात कह रही हैं आप। मैं तो समझता हूं कि प्रेम तिकोन प्रेमी युगल और खलनायक या खलनायिका का ही बनता है। फिल्मों में या शायद आपके उपन्यासों में। ठीक कह रही हैं आप। तो आपके प्रेम तिकोन में आशिकी के अलावा किन्हीं और समाजी रिश्तों का दखल है? जी हाँ। वेरी इंटरेस्टिंग। ऑफ कोर्स। वो एक क्षण खामोश रही और फिर बोली, केस का हल मुझे वर्तमान केस से मिलते जुलते एक ऐसे केस में सूझा था साहबान, जो कि कुछ अरसा पहले मेरी अदालत में ट्रायल के लिए पेश हुआ था। उस केस ने अखबारों में बहुत प्रसिद्धि प्राप्त की थी और अभी मेरे याद दिलाने पर मुझे यकीन है कि वो आप सबको याद आ जाएगा। वो केस कुछ यूं था कि गोल्फ क्लब के एसके कोटरू नाम के एक सदस्य के पास क्लब के पते पर एक चांदी के गिलास और फ्रूट साल्ट के एक नए ब्रांड का फ्री गिफ्ट डाक से आया था। कोटरू ने उसे किसी द्वारा किया गया मजाक समझा था और उन दोनों चीजों को पार्सल और रैपर समेत घर ले जाकर रख छोड़ा था। रैपर उसने इस उम्मीद में नहीं फेंका था कि देर सवेर वो उस जोकर को पहचानने में काम आएगा जिसने कि वो अजीबोगरीब गिफ्ट उसे भेजा था। कुछ दिन बाद उसके पड़ोस की एक औरत पेट दर्द की शिकायत करती उसके पास आई और पूछा कि क्या उसके पास उस अलामत की कोई गोली वोली थी। तब कोटरू को फ्रूट साल्ट की वो बोतल याद आई। उसने फ्रूट साल्ट के दो चम्मच पानी में घोले, जायका देखने के लिए एक घूंट खुद पिया और बाकी उस औरत को पीने को दे दिया। नतीजा ये हुआ कि वो औरत अपने फ्लैट में जाकर पांच मिनट तड़पी और कोई डॉक्टरी इमदाद हासिल हो पाने से पहले ही मर गई। कोटरू ने क्योंकि एक ही घूंट पिया था इसलिए वो मरने से तो बच गया, लेकिन तबीयत उसकी भी बहुत खराब हुई। बाद में गोल्फ क्लब के ही एक अन्य सत्यप्रकाश नामक सदस्य को पुलिस ने गिरफ्तार किया था, जिस पर कि मेरी अदालत में मुकदमा चला था। मुझे उस केस की याद है, रुचिका बोली, मैंने ही उसे अपने अखबार के लिए कवर किया था। ट्रायल के दौरान सहमति में सिर हिलाती छाया आगे बढ़ी। जो कहानी सामने आई थी वो ये थी कि सत्यप्रकाश कोटरू से सख्त नफरत करता था और कुछ महीने पहले एक बार वो क्लब में ही उससे मारपीट भी कर चुका था। इसके अलावा एक साल पहले भी क्लब के योगेश पाल नामक एक सदस्य की डाक से यूं ही चांदी के गिलास और फ्रूट साल्ट का गिफ्ट प्राप्त हुआ था और वो भी उस फ्रूट साल्ट को पीने से ही मरा था। यानी कि अपने दुश्मनों का पत्ता साफ करने का सत्यप्रकाश का ये पसंदीदा तरीका था। तब ये तथ्य भी सामने आया था कि कोटरू वाली घटना से कुछ ही अरसा पहले सत्यप्रकाश ने एक ऐसी लड़की से शादी की थी जिसकी वास्तव में योगेश पाल से शादी होने वाली थी। उस लड़की को हासिल करने के लिए ही उसने योगेश पाल की हत्या की थी, क्योंकि योगेश पाल के होते वो लड़की उसकी होने वाली नहीं थी। जिन लोगों को इस केस की याद है उन्हें यह भी याद होगा कि मैंने सत्यप्रकाश को फांसी की सजा के काबिल मानकर केस को सेशन सुपुर्द किया था। सेशन कोर्ट ने उसे फांसी की ही सजा सुनाई थी, लेकिन हाईकोर्ट ने उसे इंसेनिटी की प्ली पर बरी कर दिया था।
कई सिर सहमति में हिले। साहबान, हमारा केस भी इस सत्यप्रकाश वाले केस से मिलता जुलता ही है। दोनों केसों में कत्ल का हथियार जहर है और उसको अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए डाक का इस्तेमाल किया गया है। दोनों ही केसों में गलत शख्स मारा गया। दोनों ही केसों में केस के हल में पार्सल के रैपर ने मेजर रोल अदा किया। इसी बात ने मुझे ये सोचने की प्रेरणा दी कि हो ना हो, हमारा केस भी प्रेम तिकोन पर आधारित था। मैं इसी लाइन पर आगे बढ़ी तो प्रेम तिकोन की तस्दीक हो गई, इस फर्क के साथ कि मेरी थ्योरी वाले प्रेम तिकोन में प्रेमी युगल और खलनायक या खलनायिका वाला दखल नहीं था। अपनी इसी प्रेरणा की वजह से मैंने केस का मुकम्मल पोस्टमार्टम सत्यप्रकाश वाले केस की छत्रछाया में किया। पिछले केस में योगेश पाल इसलिए मरा क्योंकि जिस लड़की से वो शादी करना चाहता था, हत्यारा उस लड़की से उसकी शादी नहीं होने देना चाहता था। तब मेरा ये सोचना स्वाभाविक था कि हमारे वाले केस में भी जरूर शादी में अड़ंगे का ही दखल था। मैजिस्ट्रेट साहिबा, वकील दासानी तीव्र विरोधपूर्ण स्वर में बोला, आपका इशारा कहीं मेरी बेटी की तरफ तो नहीं? मुझे, छाया सख्ती से बोली, क्लब के मेम्बरान के सामने अपनी थ्योरी पेश करने का पूरा अख्तियार है, लेकिन किसी पर व्यक्तिगत आक्षेप करने का, किसी पर झूठा इल्जाम लगाने का अख्तियार आपको नहीं है। मैंने अभी किसी पर कोई इल्जाम तो लगाया ही नहीं है। मेरी थ्योरी को मुकम्मल तौर पर सुने बिना आप कैसे ये फैसला कर सकते हैं कि ये इल्जाम झूठा है? लेकिन आप तो कानून के ज्ञाता है दासानी साहब। सौ बार आप मेरी ही अदालत में ये एतराज उठा चुके हैं कि सरकारी वकील आपकी पूरी जिरह सुने बिना ही उससे नतीजे निकाल रहा है। अब इस वक्त वही काबिल एतराज हरकत क्या आप नहीं करके दिखा रहे? दासानी ने बेचैनी से पहलू बदला। और क्या कल शाम हमारे में ये फैसल नहीं हो चुका कि केस का हल पेश करने की कोशिश में कुछ भी निसंकोच कहा जा सकता है, किसी का भी निसंकोच नाम लिया जा सकता है? क्या हम सब पहले ही इस बात पर अपनी सहमति नहीं जाहिर कर चुके कि हमारी क्लब की मीटिंगों में जो कुछ भी कहा सुना जाता है वो बिना किसी पूर्वाग्रह और दुर्भावना के कहा सुना जाता है? मिस्टर दासानी, आगाशे बोला, मैडम ठीक कह रही है। निगाहों से छाया और आगाशे दोनों पर भाले बर्छियां बरसाते हुए दासानी खामोश हो गया। प्रोसीड मैडम, आगाशे बोला। तो छाया बोली, मेरे तिकोन का दूसरा कोण भी अब स्थापित हो गया है। पहला दुष्यंत परमार और दूसरा विभा दासानी, जिससे कि दुष्यंत परमार शादी करना चाहता है। सत्यप्रकाश वाले केस के ज़ेरे साया अब तीसरे कोण का अंदाजा सहज ही लगाया जा सकता है। तीसरे कोण पर साहबान कोई ऐसा शख्स होना चाहिए जो कि ये शादी नहीं होने देना चाहता। ये तो अभिजीत घोष दबे स्वर में बोला, वैसी सिचुएशन हो गई जैसी कल दासानी साहब ने बयान की थी।
आप गलत नहीं कह रहे, छाया बोली, चाहे उन्होंने घोषित करके ऐसा नहीं किया था, लेकिन वास्तव में कल दासानी साहब ने भी एक प्रेम तिकोन ही पेश की थी। उस तिकोन के दो कोण तो मेरे वाले ही थे, लेकिन तीसरा कोण जुदा था। उसका तीसरा कोण दुष्यंत परमार की पत्नी पार्वती परमार थी, जो कि कल ही स्थापित हो गया था कि हत्यारी नहीं हो सकती। रुचिका केजरीवाल के बयान से यह भी स्थापित हो गया था कि पार्वती परमार के चरित्र का जो खाका मिस्टर दासानी ने खींचा था वो गलत था, बेबुनियाद था। पार्वती परमार कोई लालची, दौलत की दीवानी औरत नहीं है। वास्तव में वो एक शरीफ और नेकबख्त औरत है, कत्ल करना जिसके वश की बात नहीं। दासानी साहब ने कत्ल का जो उद्देश्य बयान किया था उससे भी मुझे इत्तफाक नहीं। इनकी निगाह में कत्ल का उद्देश्य आर्थिक लाभ था। मेरी थ्योरी के मुताबिक ये कत्ल किसी लाभ की खातिर नहीं किया गया, ये कत्ल एक जरूरत के तहत किया गया। कत्ल कभी जायज करार नहीं दिया जा सकता, लेकिन कभी कभी ऐसे हालात पैदा हो जाते हैं कि न चाहते हुए भी हमें कबूल करना पड़ता है कि कत्ल ही इकलौता रास्ता था, इसलिए जायज था। जस्टिफाइबल होमिसाइड, आगाशे बोला। यस। आपकी तिकोन का तीसरा कोण कोई ऐसा शख्स कब्जाए बैठा है जिसने कत्ल एक जरूरत के तहत किया है? जी हाँ। कौन है वो? मैं अभी बताती हूँ। उस शख्स की शिनाख्त का क्लू मुझे दुष्यंत परमार की कैरेक्टर स्टडी से हासिल हुआ था। अब जरा देखिए क्या है इस शख्स का कैरेक्टर। वो एक अत्यंत विलासी प्रवृत्ति वाला, औरतों का रसिया आदमी है जो अपनी कला को, अपनी खूबसूरती को, अपने व्यक्तित्व की मिकनातीसी कशिश को अपने नापाक इरादों की पूर्ति के लिए इस्तेमाल करता है, जो कि दिल्ली का लाट बायन कहलाता है, जो कि इस बात में फक महसूस करता है कि उसने ऐसा कोई कुनबा नहीं छोड़ा जिसकी बहन बेटी उसने खराब न की हो। ऐसे कैरेक्टर वाले शख्स की मौत की कामना करने वालों का क्या घाटा होगा शहर में। अब आप लोग अपने जहन में एक ऐसे संजीदा, निष्ठावान शख्स का अक्स लाइए जो किसी ऐसी लड़की का चाहने वाला है, हितचितक है, जो कि दुष्यंत परमार के हाथों तबाह होने के लिए एकदम तैयार केस है। अब जरा सोचिए कि क्या वो शख्स उस लड़की को तबाही के गहरे गर्त में गिरने से बचाने के लिए कोई कोशिश, कोई भी कोशिश उठा रखेगा। उसकी निस्वार्थ ईमानदारी, उसकी पाक मोहब्बत, उसके आला जज्बात क्या उसे कत्ल का रास्ता अख्तियार करने के लिए प्रेरित नहीं करेंगे? ऐसे शख्स को दुष्यंत परमार का कत्ल क्या पुण्य का काम, हमारे सभापति महोदय के शब्दों में जस्टिफाइबल होमिसाइड नहीं लगेगा। सभा में चुप्पी छा गई। फिर वो चुप्पी दासानी ने तोड़ी। आप, वो पिस्तौल की नाल की तरह अपनी उंगली छाया प्रजापति की तरफ तानता हुआ बोला, ये कहना चाहती हैं कि मेरी बेटी का कोई बॉयफ्रेंड है जिसने कि ये कत्ल किया है? छाया ने बड़े धैर्य से इनकार में सिर हिलाया। तो फिर इतना कुछ कहने का क्या मतलब हुआ? वो मैंने महज एक मिसाल दी थी, उन हालात का खाका खींचा था जिनमें ये कत्ल जायज लग सकता था। कत्ल का उद्देश्य स्थापित करने की कोशिश की थी। नाम तो मैंने लिया ही नहीं किसी का। मैंने तो आपकी बेटी का भी नाम नहीं लिया था। असल में तो आप ही वो शख्स थे जिन्होंने अपनी बेटी का नाम लिया था।
दासानी सकपकाया। वो कुछ क्षण अपलक छाया की तरफ देखता रहा, फिर उसने संदूक के ढक्कन की तरह अपना मुंह बंद किया और परे देखने लगा। तो मैं आगे बढ़ूं, छाया बोली। दासानी के अलावा सबके सिर सहमति में हिले। अब आप, छाया बोली, इतनी तो तसव्वुर कर ही सकते हैं कि मेरी तिकोन का तीसरा कोण क्या चीज होगा। वो कोई ऐसा शख्स है, अशोक प्रभाकर बोला, जो कि विभा दासानी की मोहब्बत के मामले में दुष्यंत परमार का प्रतिद्वंद्वी है। एग्जैक्टली। उसका नाम लेने में क्या हर्ज है? कोई हर्ज नहीं, लेकिन मैं उसका नाम आखिर में लेना चाहती हूं। पहले मैं अपना केस साबित करना चाहती हूं। पहले मैं ये स्थापित करना चाहती हूं कि मेरी थ्योरी का आधार कोरी कल्पना ही नहीं है, उसको सिद्ध करने के लिए तथ्य भी मेरे पास है। That is good news, Agashe बोला, लेकिन मैडम, ये न भूलिए कि हम यहाँ किस्सागोई के लिए जमा नहीं हुए। हमारा मिशन इस मुश्किल केस को हल करना है, न कि हाजिर मेम्बरान को सस्पेंस में डालना है, उन्हें हैरान करना है। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। बहरहाल बात सबूतों की हो रही थी जो कि अपनी थ्योरी को बल देने के लिए आपके पास है। हाँ, मेरे पास एक नहीं, दो सबूत हैं, और दोनों ऐसे हैं जो पहले कभी प्रकाश में नहीं लाए गए। Very good. पहला सबूत यह है कि यह धारणा ही भ्रांतिपूर्ण है कि दुष्यंत परमार को विभा दासानी से मोहब्बत हो गई थी। हकीकतन दुष्यंत परमार को विभा दासानी से कतई मोहब्बत नहीं थी। ऐसे जलील चरित्र के आदमी को किसी से मोहब्बत हो ही नहीं सकती। वो सिर्फ शादी करना चाहता था एक सोने की चिड़िया से। उसकी घाघ निगाहें बेटी की मोहब्बत पर नहीं, बाप की दौलत पर टिकी थी। दासानी साहब, इस बात की तस्दीक तो आप करते हैं न कि आप रईस आदमी हैं, क्योंकि आपकी आला माली हालत का मेरी थ्योरी से बहुत गहरा रिश्ता है। जब आप अपनी तफ्तीश से ही इस बात की तस्दीक कर चुकी है, दासानी भुनभुनाया, तो मेरी हाँ न से क्या फर्क पड़ता है? फर्क तो कोई नहीं पड़ता। फिर तो बात ही खत्म ही गई। चलिए, ऐसे ही सही। वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, हाँ तो मैं ये कह रही थी कि दुष्यंत परमार बाप की दौलत हथियाने के लिए बेटी को फंसाकर उससे शादी करना चाहता था। कैसा जाना? आगाशे बोला। दुष्यंत परमार के नौकर से जाना। उसे शीशे में उतारकर उससे कुबुलवाया। वो परमार का पुराना, बहुत मुहलगा नौकर है और परमार उससे हर बात करता है। नौकर ने मुझे बताया कि साहब की माली हालत एक तो वैसे ही खराब है, ऊपर से तलाक के फैसले के बाद और खराब हो जाने वाली थी। उसने ये भी बताया कि उन दिनों परमार पर कर्जे का भी बोझ था। एक बार सात फेरे फड़ जाएं वकील की बेटी से, नौकर के कहने के मुताबिक ये वास्तविक उद्गार है दुष्यंत परमार के, फिर सब वारे न्यारे हो जाएंगे। ये इकलौता फिक्रा दुष्यंत परमार की नीयत चुगली करने के लिए काफी है, साहिबान। वो नौकर, अशोक प्रभाकर बोला, आपके सामने मुंह खोलने को तैयार कैसे हो गया?
यूं ही फोकट में नहीं हो गया जनाब, हजार रुपये की रिश्वत खाकर तैयार हुआ। वेरी गुड, यानी कि एक मैजिस्ट्रेट ने रिश्वत देने का गैरकानूनी काम किया? मैंने ऐसा एक मिशन की खातिर किया, छाया अप्रसन्न स्वर में बोली। रिश्वत के हर लेन देन में कोई न कोई मिशन तो होता ही है। बिना मिशन के कहीं रिश्वत का आदान प्रदान होता है। बिना मिशन दी गई रकम तो दान होती है, चंदा होती है, इनाम होती है। यकीनन आपने परमार के नौकर को दान या चंदा या इनाम तो दिया नहीं होगा? मिस्टर प्रभाकर, छाया के बचाव के लिए आगाशे आगे आया। ये हमारी बहस का मुद्दा नहीं। यहाँ जुडिशरी के मॉरल कैरेक्टर पर कोई सेमिनार नहीं हो रहा। यहाँ एक दुरूह केस का हल निकालने की कोशिश हो रही है। And end justifies the means. Remember? I do. नतीजा नेक हासिल हो तो साधन पर उंगली नहीं उठानी चाहिए। I am sorry. You need not be. गुस्ताखी की माफी के साथ मेरा भी एक सवाल। बड़े नर्वस भाव से अभिजीत घोष जल्दी से बोला, क्या यूं रिश पैसे का लालच देकर हासिल की गई जानकारी भरोसे के काबिल हो सकती है? क्या कोई नौकर यूं अपना ईमान बेच खाएगा? दुष्यंत परमार जैसे, छाया तिक्त स्वर में बोली, जलील मालिक का नौकर होगा तो क्यों नहीं बेच खाएगा? जैसी रूह, रुचिका उपहासपूर्ण स्वर में बोली, वैसे फरिश्ते। जो जानकारी मुझे हासिल हुई है, छाया बोली, वो पूरी तरह से भरोसे के काबिल है। मुझे सच झूठ में तमीज करने को निजी तजुर्बा है। आखिर मैं एक मैजिस्ट्रेट हूं जिसे रोज ही थोक में सच और झूठ से दो चार होना पड़ता है। मैं यूं धोखा नहीं खाने वाली। कबूल, आगाशे मुस्कराता हुआ बोला। Thank you. मुझे एक अन्य साधन से यह भी मालूम हुआ है कि विभा दासानी पर अपनी दावेदारी मजबूत बनाने के लिए दुष्यंत परमार ने मंडी हाउस के एक ऑडिटोरियम के एक कमरे में विभा से जबरन शारीरिक संबंध स्थापित करने की भी कोशिश की थी, लेकिन दासानी को भड़कने को तत्पर पाकर वो जल्दी से बोली, कामयाब नहीं हो सका था। ऑडिटोरियम का एक अटेंडेंट उसकी इस हरकत का गवाह है। ये हरकत दुष्यंत परमार ने ये सोचकर की थी कि एक बार ऐसा समर्पण कर चुकने के बाद विभा उससे शादी से इनकार नहीं कर सकेगी। अपनी उस नाकामयाबी को परमार ने अपने नौकर के सामने इन शब्दों में बयान किया था, यार किसी मुंहजोर घोड़ी को पानी के पास तक ले जाना आसान है, लेकिन उसे जबरन पानी पिलाना मुमकिन नहीं। साहबान, अब और क्या सबूत चाहिए आपको दुष्यंत परमार नाम के कमीने की बदनीयती का? कोई कुछ न बोला। अब आप सोच ही सकते हैं कि जो शख्स विभा से असली, सच्ची और बेपनाह मोहब्बत करता होगा वो विभा को ऐसे दरिदे की पहुंच से दूर रखने के लिए क्या कुछ नहीं कर सकता होगा। तो ये है आपका एक सबूत, आगाशे बोला। जी हाँ। और दूसरा? वो भी पेश करती हूँ। सभापति महोदय, दूसरा सबूत तो मेरी थ्योरी की बुनियाद का दर्जा रखता है। वो ही कातिल द्वारा कत्ल की जरूरत का आधार है और वो ही मेरे द्वारा की गई क्राइम की रिकंस्ट्रक्शन का आधार है।
हकीकत ये है, साहबान, कि दुष्यंत परमार नाम के भेड़िए के नापाक ख्यालात से विभा कतई बेखबर थी। उस शख्स की मिकनातीसी शख्सियत का जादू उसके सिर पर चक्कर बोल रहा था। परमार के आकर्षण में वो मुकम्मल तौर से जकड़ी हुई थी और बुरी तरह से उससे फंसी हुई थी। दासानी का चेहरा कानों तक लाल हो गया। ये कैसे जाना, मैजिस्ट्रेट साहिबा? वो बड़े जबत के साथ बोला, मेरी बेटी की नौकरानी का ईमान खरीद कर? आपने बात व्यंग्य में कही, दासानी साहब, छाया बड़े खेदपूर्ण भाव से मुस्कराती हुई बोला, लेकिन हकीकत तो यही है। हकीकत यही है कि महानगरों में नौकरों चाकरों का ईमान बहुत सस्ता हो गया है। आपकी बेटी की नौकरानी तो पांच सौ रुपये में ही बिक गई। दासानी ने बड़े बेबस भाव से दांत पीसे। सभापति विवेक आगाशे के मुंह से एक असहाय आह निकल गई। वो एन अपनी नाक के नीचे अपने द्वारा स्थापित क्लब के दो सदस्यों में हाथापाई की संभावनाओं पर विचार करने लगा। क्या आप इसे बाहर होता जा रहा दासानी छाया पर, औरत जात पर झपट सकता था? हे भगवान, वो मन ही मन बुदबुदाया, ऐसी नौबत न आने देना। कहने का मतलब ये है, छाया बोली, कि किसी सलाह से या किसी उपदेश से या किसी धमकी से विभा दासानी को तबाही की उस राह पर चलने से नहीं रोका जा सकता था जिस पर कि वो अपनी मर्जी से चल रही थी। मेरी तिकोन का तीसरा कोण ये जानता था कि उसको तबाही से बचाने के लिए दुष्यंत परमार की मौत लाजमी थी। यूं कत्ल का उद्देश्य निर्विवाद रूप से स्थापित हो जाता है। लेकिन क्या, अशोक प्रभाकर बोला, आप अपराधी का कत्ल के उपलब्ध बाकी तथ्यों से रिश्ता जोड़ने में भी कामयाब हो पाए हैं? जी हां, निहायत खूबसूरती से। कैसे? पहले चॉकलेट के पार्सल में से बरामद हुई जाली चिट्ठी की बाबत सुनिए। मैंने उस चिट्ठी का बहुत बारीकी से मुआयना किया है, औरों ने भी किया होगा, लेकिन उस चिट्ठी से एक बात केवल मैंने जानी है। कौन सी बात? कि वो चिट्ठी रेमिंगटन ट्रेवलर के नाम से जाने जाने वाले एक पोर्टेबल टाइपराइटर पर टाइप की गई थी। वेरी गुड, लेकिन इसे आपकी मौलिक सोच का नतीजा तो नहीं कहा जा सकता। क्या मतलब? टाइपराइटर का जिक्र कल रुचिका ने किया था। इसी ने चिट्ठी की टाइपराइटिंग को महत्व दिए जाने की जरूरत पर जोर दिया था और ये सवाल उठाए थे कि वो टाइपराइटर किस किस्म का था, कहाँ उपलब्ध था और किसकी मिल्कियत था। तो क्या हुआ? जो बात एक जने को सूझे वो किसी दूसरे को नहीं सूझ सकती? सबको सूझ सकती है, आगाशे बीच में बोल पड़ा। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता मिस्टर प्रभाकर कि टाइपराइटर मैडम की मौलिक सोच का नतीजा है या टाइपराइटर के कल यहां हुए जिक्र से प्रेरित होकर मैडम ने इस लाइन पर काम किया। आप मैडम को आगे बढ़ाने दीजिए। अशोक प्रभाकर खामोश हो गया। हाँ तो आप कह रही थी, आगाशे छाया से संबोधित हुआ, कि वो चिट्ठी रेमिंगटन ट्रेवलर पर टाइप की गई थी। जी हाँ, छाया आगे बढ़ी, और मुझे यकीनी तौर से मालूम है कि ऐसा एक टाइपराइटर मेरे अपराधी के ऑफिस में उपलब्ध है। ये एक आम टाइपराइटर है, आगाशे बोला, जो किसी के पास भी उपलब्ध हो सकता है। वो टाइपराइटर आपके अपराधी के पास भी होना महज इत्तफाक की बात हो सकती है।
सभापति महोदय, एक इत्तफाक होता है, लेकिन जब कई इत्तफाक जमा हो जाते हैं तो वो हकीकत बन जाते हैं। यानी कि अभी ऐसे और भी इत्तफाक हैं आपके जहन में? जी हाँ, दूसरा इत्तफाक सोराबजी एंड सन्स के लेटरहेड से ताल्लुक रखता है। मैं अपने अपराधी का बहुत पक्का वास्ता सोराबजी एंड सन्स से स्थापित कर चुकी हूं। वो कैसे? शायद किसी की याद हो कि दो साल पहले किसी चॉकलेट के रैपर के डिजाइन को लेकर सोराबजी एंड सन्स का चॉकलेट बनाने वाली अपनी एक प्रतिद्वंद्वी कंपनी से हाई कोर्ट में मुकदमा चला था, जिसमें सोराबजी एंड सन्स का अपनी प्रतिद्वंद्वी कंपनी पर इल्जाम था कि उन्होंने उनके पेटेंट डिजाइन की नकल मार ली थी। मुझे याद है वो मुकदमा, दासानी कठिन स्वर में बोला, इसलिए याद है क्योंकि उस मुकदमे में सोराबजी एंड कंपनी का वकील मैं था। Thank you. तो मैं ये कह रही थी कि मेरे अपराधी का उस केस से गहरा संबंध था, इसलिए उस केस दौरान कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर के ऑफिस में उस शख्स की आवाजाही आम थी और उस दौरान उसके अधिकार में संबंधित लेटरहेड की एकाध शीट आ जाना मामूली बात थी। ऐसा कोई लेटरहेड उसके पास किन्हीं तिरस्कृत कागजों में पड़ा रहा हो सकता है जिसका इस्तेमाल अब दो साल बाद उसे सूझा हो सकता है। लेटरहेड के पीले पड़ चुके किनारे भी इस बात की चुगली करते हैं कि वो जरूर इतना अरसा कहीं इधर उधर पड़ा रहा था। ऐसा कागज तो कोरा उपलब्ध होना चाहिए था, दासानी ने तुरंत प्रतिवाद किया, जबकि मेरी जांच निश्चित रूप से बताती है कि उस पर से कोई इबारत पहले मिटाई गई थी। कबूल, लेकिन ये आप कैसे कह सकते हैं कि वो इबारत टाइपशुदा कागज को खाली करने के लिए मिटाई गई थी? वो टाइप के दौरान गलत टाइप हो गई कोई इबारत हो सकती है जो कि हाथ के हाथ मिटाई गई थी और उस पर सही अक्षर टाइप किए गए थे। और उस पर मैनेजिंग डायरेक्टर के हस्ताक्षर? वो जाली हो सकते हैं। पुलिस कहती है वो हस्ताक्षर असली है। जो पुलिस ऐसा कहती है वो जरूर आजकल के अति आधुनिक जालसाजों की साधन संपन्नता को नहीं समझती। दासानी खामोश हो गया। अब बात आती है पार्सल को पोस्ट करने की। छाया आगे बढ़ी, यहां मैं आपके इस नतीजे से पूरा इत्तफाक जाहिर करती हूं कि ये किसी दूसरे से कराने वाला काम नहीं था। किसी दूसरे को पार्सल सौंपा जाता तो वो उस पर लिखा दुष्यंत परमार का नाम जरूर पढ़ता और जब उसे पता लगता कि कैसे उसका कत्ल हुआ था तो उसे उस पार्सल की याद जरूर आती जो कि किसी के कहने पर उसने पोस्ट किया था। कातिल ऐसा करना अफोर्ड नहीं कर सकता था, इसलिए वो पार्सल जरूर उसने खुद अपने हाथों से पोस्ट किया था। ऐसा खुद करने के लिए सवा एक और पौने तीन बजे के बीच उसका जनपथ पर उपलब्ध होना जरूरी है। साहबान, मैंने इस बात की तस्दीक की है कि मेरा अपराधी इस वक्फे के दौरान जनपथ पर उपलब्ध था। वो वहां इंपीरियल होटल में अपने कोई दर्जन भर हमपेशा साहबान के साथ लंच कर रहा था। इंपीरियल होटल से इंडियन ऑयल की इमारत कोई ज्यादा दूर नहीं। बड़ी हद पांच मिनट में इंपीरियल से इंडियन ऑयल के सामने वाले लेटर बॉक्स तक जाकर वापस लौटा जा सकता है। महफिल में से महज पांच मिनट की गैरहाजिरी कोई नोट नहीं करता।
इतना टाइम तो टॉयलेट में लग जाता है। आगाशे ने सहमतिपूर्ण हुनकार भरी। साहबान, सत्यप्रकाश वाले केस का जिक्र मैंने केवल दोनों केसों को एक जैसा बताने के लिए ही नहीं किया था। प्रस्तुत केस को सत्यप्रकाश वाले केस का समानांतर बताने के पीछे मेरी कुछ और मंशा भी थी। वो मंशा ये थी कि वो समानता महज इत्तफाक नहीं थी। मेरा दावा है कि किसी ने बाकायदा उस केस को स्टडी करके अपनी कार्यप्रणाली निर्धारित की थी। मेरे अपराधी ने खूब सोच समझकर उस केस को अपने नापाक इरादों के लिए कॉपी किया है। ऐसा करना किसी ऐसे शख्स को ज्यादा सहूलियत से सूझ सकता है जो कि अपराध शास्त्र विशेषज्ञ हो या अपराध से दो चार होना जिसके कारोबार का हिस्सा हो। साहबान, मेरा अपराधी ऐसा ही एक शख्स है। क्रिमिनोलॉजिस्ट। जी हाँ हूं। अब मेरा आखिरी पॉइंट ये है कि जब कुछ अरसा पहले स्थानीय अखबारों में दुष्यंत परमार और विभा दासानी की शादी की अफवाहें छपी थी तो बाद में उन अफवाहों का खंडन भी छपा था। साहबान, महत्वपूर्ण सवाल ये है कि वो खंडन किसने छपवाया था? परमार का नौकर कहता है कि वो खंडन उसके साहब ने नहीं छपवाया था। विभा की नौकरानी कहती है कि वो खंडन उसकी मेम साहब ने नहीं छपवाया था। खंडन से संबंधित विज्ञप्ति उन दोनों से बिना कोई मशवरा किए किसी तीसरे शख्स ने अखबारों में छपने को भेजी थी और उसी शख्स के कातिल होने का मैं दावा पेश करती हूं। छाया प्रजापति खामोश हो गई। एक मुद्दा रह गया, मैडम, अशोक प्रभाकर बोला, आपने जहर का जिक्र नहीं किया। क्या आप अपने अपराधी का संबंध कत्ल में इस्तेमाल हुए जहर नाइट्रोबेंजीन से भी जोड़ सकती हैं? इस एक मुद्दे में छाया बोला, मैं दासानी साहब से सर्वदा सहमत हूं। ये कोई अहम बात नहीं। चॉकलेट या उसमें इस्तेमाल हुआ जहर कोई अहम नहीं। दोनों आम आइटम है जो कि आम उपलब्ध है। चलिए ऐसे ही सही, लेकिन अब अपने अपराधी का नाम तो लीजिए। छाया प्रजापति बड़े रहस्यपूर्ण ढंग से मुस्कराए। अजीब रवैया है ये, दासानी भुनभुनाया, आप क्या हमें तपा रही हैं? इतनी देर इतना कुछ कहते रहने के बाद जब असल बात कहने का वक्त आया तो आप खामोश हो गई है। साफ बोलिए, कौन है मुजरिम आपकी निगाह में? किसे कातिल करार दे रही हैं आप? कमाल है दासानी साहब, छाया अचरज भरे स्वर में बोली, आप भी ये सवाल कर रहे हैं? मैं भी? क्या मतलब? दासानी हड़बड़ाया। क्योंकि आपको तो मालूम है कि कातिल कौन है। मेरे से बेहतर मालूम है, सबसे बेहतर मालूम है। क्या क्या मालूम है मुझे? साफ साफ कहिए, क्या कहना चाहती हैं आप? मैं ये कहना चाहती हूं कि आप, छाया ने खंजर की तरह एक उंगली दासानी की तरफ भौंकी, आप कातिल हैं। आप हैं मेरे तिकोन का तीसरा कोन। मिस्टर लोगमल दासानी, मैं आपको कातिल करार देती हूं। दासानी हक्का बक्का सा छाया का मुंह देखने लगा। ये, फिर वो भड़क कर बोला, ये औरत पागल हो गई है।
मेरे खिलाफ, छाया सख्ती से बोली, गाली गलौच की जुबान इस्तेमाल करके आप अपने माथे पर लगा इतना बड़ा कलंक नहीं धो सकते, मिस्टर दासानी। आप इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि आपको अपनी बिन मां की बेटी से बेपनाह मोहब्बत है। उस मोहब्बत ने आपको मजबूर किया था कि आप किसी भी कीमत पर अपनी बेटी को दुष्यंत परमार के चंगुल में फंसने से रोकें। आप अपनी नादान, मासूस लेकिन दिशाभ्रमित बेटी को एक वहशी दरिंदे की जलालत का शिकार होता नहीं देख सकते थे। अपनी बेटी की हिफाजत के लिए आप कुछ भी कर सकते थे, कत्ल भी, जो कि आपने किया। कल आपने खुद अपनी जुबानी कबूल किया कि दुष्यंत परमार से संबंधित कुछ बातें ऐसी थी जिन्हें सिर्फ आप जानते थे। कैसे जानते थे? ऐसे जानते थे कि वो बातें तब उजागर हुई थी जबकि विभा से अपनी शादी की बात को लेकर वो आपसे मिला था। उन बातों में से एक बात यह थी कि उस मुलाकात के दौरान आपने परमार को धमकी दी थी कि अगर वो आपकी बेटी को लेकर अपने नापाक इरादों से बाज न आया तो आप उसे जान से मार डालेंगे। लेकिन वो अपने इरादों से बाज न आया। इसलिए न आया क्योंकि उसे आपकी बेटी की शह हासिल थी। वो समझता था कि देर सवेर आपकी बेटी आपको उसके हक में झुका लेगी। लेकिन आप झुकने वाले शख्स नहीं। आप झुके नहीं। झुकने की जगह आपने कत्ल का रास्ता अख्तियार किया। आपने कत्ल किया, अपनी बेटी की भलाई के लिए किया, लेकिन किया। Mister Logmal Dasani, may God be your जज, because I can not. वो खामोश हो गई और परे देखने लगी। बाकी सबकी इल्जाम लगाती निगाहें किसी प्रतिक्रिया को पाने की कोशिश में दासानी के चेहरे पर टिक गईं। सभापति महोदय, दासानी कड़क कर बोला, क्राइम क्लब का वरिष्ठ सदस्य होने के नाते मैं आपसे मांग करता हूं कि आप इस औरत को मजबूर करें कि ये अपनी बेहुदा, बेबुनियाद बकवास से बाज आए। इल्जाम क्योंकि आप पर आयद है, आगाशे के बोल पाने से पहले ही छाया बोल पड़ी, इसलिए आपको मेरी बात बेहुदा लगती है, बेबुनियाद लगती है, बकवास लगती है। बतौर कातिल मैंने किसी और का नाम लिया होता तो आप ही इसे ठीक, तर्कपूर्ण और सटीक बता रहे होते और बद बद के मुझे बधाइयां दे रहे होते। बात खुद पर आन पड़ी है तो आप अपनी तहजीब भूल गए हैं और पागलों की तरह प्रलाप करने लगे हैं। बतौर मशहूर एडवोकेट जिस दानई और सूझबूझ के लिए आप मशहूर हैं, वक्ती विक्षिप्तता के आलम में आप अपनी इन खूबियों से नाता न तोड़ बैठे होते तो भद्रता से अपने पर आयद इल्जाम का खंडन करते और तर्कपूर्ण ढंग से मेरी थ्योरी के कोई नुक्स गिनाते, साबित करके दिखाते कि जो कुछ मैं कह रही हूं वो झूठ है। हाथ झटक झटक कर और चिल्लाकर जो ड्रामाई इफेक्ट आप पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं वो कचहरी में शायद किसी काम आ भी सकता हो और नहीं तो अपने क्लाइंट को ही प्रभावित करने के काम आ सकता हो, लेकिन यहां किसी काम नहीं आने वाला। यहां या तो ये बताइए कि क्यों मेरी थ्योरी गलत है, क्या नुक्स है मेरी थ्योरी में, या चुप रहिए। Mister Dasani, either put up और शट अप। मैडम ठीक कह रही है, अशोक प्रभाकर प्रभावित स्वर में बोला।
आप कुछ कहना चाहते हैं? आगाशे दासानी से बोला। दासानी ने जोर से थूक ली। मेरी राय में आपको जरूर कुछ कहना चाहिए। मौन स्वीकृति का लक्षण होता है, अशोक प्रभाकर बोला। दासानी के मुंह से बोल न फूटा। हैरानी है, रुचिका केजरीवाल बोली, दासानी साहब तो अपना अपराध कबूल करते मालूम हो रहे हैं। ऐसा है तो, अभिजीत घोष बोला, इंस्पेक्टर शिवनाथ राजौरिया को बुलाना चाहिए और उसे खबर करनी चाहिए कि हमने केस हल कर लिया है। जल्दबाजी में कोई कदम उठाना ठीक न होगा, मिस्टर घोष, आगाशे बोला। अभिजीत घोष सकपकाकर चुप हो गया। मेरी राय में, रुचिका बोली, हमें सारे सिलसिले पर कानूनी नुक्ता निगाह से ही नहीं, इखलाकी और जज्बाती नुक्ता निगाह से भी गौर करना चाहिए। मुल्क का कायदा कानून जिस बात को गलत और सजा के काबिल करार देता हो, जरूरी नहीं वो हमें भी गलत और सजा के काबिल लगे। हालात ये जाहिर कर रहे हैं कि दुष्यंत परमार जैसे दुष्ट की इस दुनिया से विदाई तो एक ऐसा काम माना जाना चाहिए जिसमें कि हर किसी का हित है। ये महज इत्तफाक था कि ऐसी किसी कोशिश में एक बेगुनाह की जान चली गई। मेरी राय में तो इस बात को यहीं खत्म कर दिया जाना चाहिए। पुलिस को तो मैजिस्ट्रेट साहिबा की थ्योरी की भनक भी नहीं लगने दी जाने चाहिए। दासानी साहब की व्यक्तिगत समस्या से सहानुभूति दिखाते हुए हमें इनको कवर करने चाहिए। शुक्रिया, दासानी एकाएक बड़े शुष्क स्वर में बोला, लेकिन मुझे किसी ऐसे रहमोकरम की जरूरत नहीं। मैं किसी की दया का पात्र बनने का ख्वाहिशमंद नहीं। वक्ती जज्बात और जनून को हवाले होकर मैजिस्ट्रेट साहिबा से मैंने जो बदजुबानी की, उसके लिए क्षमा प्रार्थना करते हुए मैं फिर पुरजोर लफ्जों से अर्ज करता हूं कि कत्ल से मेरा कुछ लेना देना नहीं। देखने सुनने में मैडम की थ्योरी कितनी भी दमदार क्यों न लग रही हो, लेकिन अंत पंथ ये गलत है। ये ठीक है कि मैं क्रिमिनोलॉजिस्ट हूं, लेकिन एक वकील का क्रिमिनोलॉजिस्ट होना स्वाभाविक होता है। वो अपराध विज्ञान का ज्ञाता नहीं होगा तो कामयाब एडवोकेट कैसे होगा? ये भी ठीक है कि जनपथ पर पार्सल पोस्ट दिए जाने के वक्त के आसपास मैं करीब ही इंपीरियल होटल में एक लंच में शामिल था। मैं ये भी कबूल करता हूं कि मैंने दुष्यंत परमार को ये धमकी दी थी कि अगर उसने मेरी बेटी का पीछा नहीं छोड़ा तो मैं उसे जान से मार दूंगा। लेकिन इनमें से एक भी बात ऐसी नहीं है जो कि निर्विवाद रूप से मुझे अपराधी सिद्ध कर सकती हो। ये कोई पुख्ता सबूत नहीं है। ये महज सरकमस्टांशियल एविडेंस है, अदालत में जिनकी बड़ी आसानी से धज्जियां उड़ाई जा सकती है। जहां तक चॉकलेट का पार्सल मेरे द्वारा पोस्ट किए जाने का सवाल है, तो मेरा ये कहना है कि लंच के दौरान अपने दाएं बाएं बैठे दो दोस्तों को पेश कर सकता हूं जो कि इस बात की गवाही देंगे कि एक बजे से लेकर तीन बजे तक मैं अपनी टेबल से हिला तक नहीं था। और जहां तक परमार को कत्ल की धमकी का सवाल है, मैं ये साबित करता हूं कि उस पर अमल करना मेरे लिए जरूरी ही नहीं रह गया था।
वो कैसे? आगाशे उत्सुक भाव से बोला। वो ऐसे कि जब मैंने और कुछ अन्य बुजुर्ग रिश्तेदारों ने मिल बैठकर प्यार से मेरी बेटी को उसका भला बुरा समझाया था तो उसे अक्ल आ गई थी और उसने परमार से शादी करने का अपना इरादा छोड़ दिया था। आजकल मेरे उन्हीं रिश्तेदारों के पास वो बंबई में रह रही है ताकि वक्ती तौर पर वो परमार की पहुंच से दूर रह सके। इस बात की सत्यता को प्रमाणित करने के लिए आप चाहें तो मैं उन रिश्तेदारों को और अपनी बेटी को यहाँ बुलाकर उनसे आपकी बात करा सकता हूँ। आप कहते हैं तो ऐसा जरूर हुआ होगा, छाया जिदभरे स्वर में बोली, लेकिन ये सब कत्ल के बाद हुआ हो सकता है। बदकिस्मती से कत्ल के बाद ही हुआ है, लेकिन आप मुझे एक बात का जवाब दीजिए। जो बाप अपनी बेटी से इतना प्यार करता हो कि उसकी भलाई की खातिर किसी का कत्ल कर सकता हो, उससे आप लोग ऐसी उम्मीद करते हैं कि वो अपनी बेटी की भी जान को खतरे में डाल दे? क्या मतलब? एक मिनट के लिए फर्ज कीजिए कि जहर वाली चॉकलेटों का पार्सल दुष्यंत परमार को मैंने ही भेजा। एक बार वो पार्सल पोस्ट हो जाने के बाद मेरा तो उस पर से कंट्रोल खत्म हो गया। अब जैसे वो पार्सल परमार ने मुकेश निगम को सौंप दिया, वैसे वो पार्सल वो मेरी बेटी को दे देता तो सोचिए क्या होता। तब मिसेज अंजना निगम की जगह मेरी बेटी की जान गई होती। क्या मैं इतना ही अहमक हूं कि ये नहीं समझ सकता कि उस तरीके से मेरी वो चॉकलेटें मेरी बेटी के लिए जान का खतरा बन सकती थी? उस बात का श्रोताओं पर भारी प्रभाव पड़ा। तब छाया प्रजापति भी पहली बार विचलित दिखाई दी। बाकी बची लेटरहेड तक मेरी पहुंच की और पोर्टेबल टाइपराइटर पर मेरे अधिकार की बात तो वो बातें तो इतनी बोदी हैं कि उनकी बाबत कुछ न कहना ही मेरे लिए बेहतर होगा। कई सिर सहमति में हिले। साहबान, मैंने उम्र भर लोगों को मुजरिमों के कटघरे में खड़ा करके उनसे जिरह की है और उन्हें उनके गुनाहों की सजा दिलाई है। आज ये मेरी जिंदगी का पहला मौका है जब मैं खुद कटघरे में खड़ा हूं और अपनी बेगुनाही की दुहाई दे रहा हूं। भाग्य की इससे बड़ी विडंबना और क्या हो सकती है। दासानी एक क्षण श्रोताओं पर अपने कथन का प्रभाव देखने के लिए रुका और फिर बोला, इस संदर्भ में मैं आपको एक मामूली लेकिन मेरे लिए अब एकाएक अहम हो उठी बात की आपको याद दिलाना चाहता हूं। साहबान, पिछले हफ्ते जब इसी वक्त इसी जगह इस मेंटल एक्सरसाइज के रूल निर्धारित किए जा रहे थे, जब पर्चियां डालकर मेम्ब्रान की बारी निकालने का प्रस्ताव पास हो रहा था, तो उस घड़ी हमारे जासूसी उपन्यासकार सदस्य अशोक प्रभाकर ने एक बात कही थी जिसने थोड़ा बहुत सबको चौंका दिया था। इन्होंने कहा था कि उन्हें तो कत्ल के केस का हल सूझ भी चुका था। अब मौजूदा हालात में हम मिस्टर प्रभाकर से इतना तो पूछ सकते हैं कि क्या वो हल वो ही है जो कि मैडम ने पेश किया है या उससे मुख्तालिफ है। मेरी दरख्वास्त है कि सभापति महोदय संबंधित मेंबर को इस सवाल का जवाब देने की इजाजत दें। इजाजत है, आगाशे हिचकिचाता हुआ बोला। Thank you mister Prabhakar. अब आप बताइए कि आपका सोचा हल मैडम द्वारा सुझाए गए हल वाला ही है या उससे मुख्तलिफ है?
मुख्तलिफ है, अशोक प्रभाकर बोला। फिर तो आपके हल के मुताबिक हत्यारा भी कोई और होगा? और ही है। Thank you mister Prabhakar साहबान, अब आप ये फैसला कीजिए कि जब एक और तैयारशुदा हल पेश होने के लिए सामने मौजूद है तो क्या आप मैडम के सुझाए हल को ही अंतिम मानकर इस दिमागी व्यायाम का समापन कर देंगे? क्या ये मुनासिब होगा? एक हल कल पेश हुआ जिसकी धज्जियां मिस रुचिका ने उड़ा दी, एक हल आज पेश हुआ जिसकी धज्जियां तो मैं कबूल करता हूं कि मैं नहीं उड़ा सका हूं, लेकिन इतना आप भी मानेंगे कि मैंने उस पर कुछ मजबूत सवालिया निशान लगाए हैं। अब एक हल मिस्टर प्रभाकर के पास है जो कि कायदे के मुताबिक ये कल पेश करेंगे और वो हल मुमकिन है ऐसा हो कि मैडम की थ्योरी की पालिश उतार कर रख दे। फिर उससे आगे अभी तीन मेंबर और हैं जो कि अपनी जहनी कुव्वत में एक से बकर एक साबित हो सकते हैं। साहबान, तमाम बातों की रूह में मेरा आपसे जो सवाल है वो ये है कि क्या आप इतनी ढेर सारी संभावनाओं को नजरअंदाज करके एक मिसेज छाया प्रजापति की झोलझाल थ्योरी से चिपके रहना कबूल फरमाएंगे? क्या ये मुनासिब होगा? क्या ये इंसाफ होगा? जवाब देते वक्त ये भी ध्यान में रखिएगा कि जहां इस वक्त बैठे हैं वो कोई कोर्ट कचहरी नहीं, वो कोई इंसाफ का मंदिर नहीं और जो लोग यहाँ मौजूद हैं, इंसाफ करना उनकी यहाँ मौजूदगी की जरूरत नहीं। crime club में क्राइम की डिस्कशन का मतलब, जहां तक मैं समझता हूं, अपनी दिमागी कुव्वत और सूझबूझ को धार देना है, न कि किसी फेलो मेंबर के लिए जज, ज्यूरी और एग्जीक्यूशनर बन के दिखाना। I agree, छाया नम्र स्वर में बोली, That's why I said that may God be your judge, because I cannot. Ladies and gentlemen, Agashe बोला, this has now become a matter of opinion. अब हमने ये फैसला करना है कि हमारा भविष्य में क्या कदम होना चाहिए। जो कुछ दासानी साहब ने कहा, उससे इत्तफाक जाहिर करते हुए मैं ये प्रस्ताव पेश करता हूं कि जब तक तमाम के तमाम मेंबरान को अपनी अपनी राय पेश करने का मौका न हासिल हो जाए, कोई अंतिम निर्णय न लिया जाए। अब मिसेज छाया प्रजापति की थ्योरी पर पुनर्विचार तब होगा जबकि बाकी के चार मेंबरान भी अपनी थ्योरी पेश कर चुके होंगे। तभी इस बात पर भी नए सिरे से विचार होगा कि मैडम की थ्योरी के मुताबिक मिस्टर दासानी कत्ल के अपराधी हैं या नहीं। जो मेंबरान मेरे प्रस्ताव से सहमत हो, वो बराए मेहरबानी हाथ खड़ा करें। सबने, छाया प्रजापति ने तनिक हिचकिचाते हुए उसे अपनी शानदार थ्योरी की वांछित वाहवाही जो नहीं हासिल हुई थी, हाथ खड़े किए। तो फिर ये प्रस्ताव सर्वसम्मति से पास हुआ। आगाशे बोला कि पहले तमाम मेंबरान को बोलने का मौका दिया जाएगा और फिर आखिर में जैसे हालात पाए जाएंगे वैसा निर्णय लिया जाएगा। इसी के साथ मैं आज की मीटिंग की बर्खास्तगी की घोषणा करता हूं। सब उठ खड़े हुए। विवेक आगाशे पुलिस हेडक्वार्टर में स्थित इंस्पेक्टर राजौरिया के सामने उसके ऑफिस में बैठा था, जहां की वो ऑफिस खुलते ही पहुंच गया था। मैं तुम्हें ये बताने आया था, आगाशे बड़ी संजीदगी से बोला, कि तुम्हारी ये टिप कि केस का हल दुष्यंत परमार की रंगीन मिजाजी और निहायत काबिल एतराज जाती जिंदगी में निहित है, मेरे किसी काम नहीं आ रही।
क्यों? इंस्पेक्टर की भवें उठी, मेरी टिप गलत है? तुम्हारी टिप नहीं गलत, लेकिन मेरी पेश नहीं चल रही परमार पर। मैं नहीं कामयाब हो पा रहा उसकी जाती जिंदगी के बखिए उधेड़ने में। मैंने ये तो आपको कभी भी नहीं कहा था कि ये कोई आसानी से हो जाने वाला काम था। आसानी से हो जाने वाला काम होता तो क्या पुलिस को हार माननी पड़ती? पुलिस की बात और होती है। पुलिस से लोग आदतन करनी कतराते हैं। इसी वजह से मैं सोचता था कि मेरी चल जाएगी, लेकिन नहीं चली। उस कमबख्त ने तो अपने इर्द गिर्द बेशुमार पर्दे डाले हुए हैं। मैंने उसके करीबी दर्जनों लोगों को, उसके हमपेशा लोगों को, उसके दोस्तों को, उसके दोस्तों के दोस्तों को, और पता नहीं किस किस को उसकी बाबत कुरेदा है, लेकिन उतने से ज्यादा मैं कुछ भी मालूम नहीं कर पाया हूं जितना कि तुम मुझे पहले ही बात चुके हो। मैंने दर्जनों ऐसी लड़कियों और औरतों को क्रॉस क्वेश्चन किया है जिनके की जिंदगी की किसी न किसी स्टेज पर परमार से ताल्लुकात रहे हैं, लेकिन नतीजा सिफर निकला है। आपने एक मिलते जुलते केस का जिक्र किया था जिसमें एक आदमी ने इसी तरीके से किसी के कत्ल की कोशिश की थी, लेकिन मर कोई और गया था। हाँ, वो सत्यप्रकाश नाम के अपराधी वाला केस जिसने डाक से चॉकलेटों की जगह जहर मिला फ्रूट साल्ट भेजा था। वो भी आपके किसी काम नहीं आया? मेरे तो नहीं, लेकिन कल शाम मेरे एक फेलो मेंबर के वो केस खूब काम आया। मेरी तरह उसे भी उसकी बाबत सूझा था और उसने उस केस से बड़े सनसनीखेज नतीजे निकालकर दिखाए थे। मैजिस्ट्रेट छाया प्रजापति को, जो कि समझती है कि एडवोकेट लोकमल दासानी अपराधी है, आगाशे हकबकाया था। तुम्हें कैसे मालूम? वो इंस्पेक्टर को घूरता हुआ बोला, जरूर उस औरत जात ने क्राइम क्लब से गद्दारी की होगी। सब कुछ बक दिया होगा तुम्हारे सामने। खामखा अपने फेलो मेंबर को गद्दार न कहिए जनाब, उन्होंने तो हमारे सामने जुबान तक नहीं खोली है। नहीं हम जुडिशियरी के इतने महत्वपूर्ण पुर्जे से कोई जोर जबरदस्ती करने की कोशिश कर सकते हैं। अलबत्ता उन्हें खुद चाहिए था कि वो अपना फर्ज मानकर पुलिस को सब कुछ बताती। उसका क्राइम क्लब के लिए भी कोई फर्ज है। जाहिर है कि उन्होंने उसी को तरजीह दी। तो फिर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि छाया प्रजापति ने दासानी को अपराधी ठहराया था? बता दूं, अब कह भी चुको। उनके पीछे लगकर, उनकी निगाहबीनी करवाकर। आपकी जानकारी के लिए आपकी क्राइम क्लब के हर मेंबर का हर कार्यकलाप हमारी निगाह में है। मेरा भी, आगाशे हड़बड़ाया। हाँ, मुझे तो कोई अपने पीछे लगा नहीं दिखाई दिया। यही तो कमाल है हमारे जासूसों का, जबकि मैं खुद जासूस हूं। इंस्पेक्टर हंसा। ये तो बड़ी ज्यादती है तुम्हारी। आप हमें अपने कॉन्फिडेंस में नहीं लेंगे तो ये ज्यादती तो हमें करनी पड़ेगी। आखिर हमने भी तो अपनी ड्यूटी भुगतानी है। तुम दासानी को गिरफ्तार करोगे? किस बिना पर? हमें सिर्फ इतना मालूम है कि मैजिस्ट्रेट साहिबा ने दासानी को मद्देनजर रखकर अपनी थ्योरी का ताना बाना बुना है। हमें उनकी मुकम्मल थ्योरी तो नहीं मालूम। उस थ्योरी के हक में उन्होंने जो दलीलें पेश की वो तो नहीं मालूम।
मालूम होंगी भी नहीं, आगाशे संतुष्टिपूर्ण स्वर में बोला। ये तो खामख्याली है आपकी। जो बातें एक अकेली औरत खोज के निकल सकती है, उन्हें क्या पुलिस फोर्स खोज कर नहीं निकाल सकती? तो निकालो। निकालेंगे। तब दासानी को गिरफ्तार करोगे? तब की तब देखी जाएगी। वो किस्सा छोड़िए, आप अपनी बात कीजिए। आप बताइए आप कौन सी थ्योरी पेश करने वाले हैं? कोई भी नहीं। मजाक न कीजिए, मैं सच कह रहा हूं। अभी तो मैं किसी थ्योरी की स्थूल रूपरेखा तक नहीं तैयार कर पाया हूं, जबकि क्राइम क्लब के सामने बोलने की मेरी कल ही बारी है। क्या करेंगे आप अपनी बारी पर? देखेंगे, कुछ नहीं होगा कहने को तो अंग्रेज बन जाएंगे। क्या मतलब? सॉरी बोल देंगे। इंस्पेक्टर हंसा। मेरी समस्या यह है कि मेरी कारोबारी नीयत मेरी तफ्तीश में आड़े आ रही है। बिना फीस के कभी किसी केस पर काम जो नहीं किया, इसलिए इस केस की तफ्तीश के लिए मेरे में वो जोशो खरोश पैदा नहीं हो रहा जो कि होना जरूरी है। आप मजाक कर रहे हैं। आगाशे ने प्रतिवाद नहीं किया। वो कुछ क्षण खामोश रहा और फिर उठ खड़ा हुआ। चल दिए जनाब, इंस्पेक्टर बोला। हाँ, आगाशे बोला, कहो तो ये बता के जाऊं कि यहां से कहां जाऊंगा ताकि तुम्हारे आदमियों को दिक्कत ना हो। जरूरत नहीं, इंस्पेक्टर बड़े इत्मीनान से बोला, मालूम कर लेंगे। दोनों ने अट्टहास किया। फिर आगाशे ने इंस्पेक्टर से हाथ मिलाया और वहां से विदा हुआ। हेडक्वार्टर की इमारत से बाहर निकलकर वो टैक्सी स्टैंड की ओर बढ़ा। इंस्पेक्टर राजौरिया से उसने झूठ नहीं बेला था। केस का कोई सिर पैर अभी तक उसकी पकड़ में नहीं आ पाया था। और ये बात भी गलत नहीं थी कि केस में उसका सौ फीसदी मन नहीं लग रहा था। जो कुछ वो कर रहा था वो महज इस अंदेशे से कर रहा था कि अगर उसने केस का कोई हल प्रस्तुत न किया तो बतौर क्राइम क्लब के सभापति उसकी बहुत नाक कटने वाली थी। मिस्टर आगाशे। आगाशे ने हड़बड़ा कर सर उठाया तो सामने रोज पद्मसी को खड़ा पाया। रोज पद्मसी दिल्ली की हाई सोसाइटी का अंग एक रईस विधवा थी जो कि कभी आगाशे की क्लाइंट रह चुकी थी। आयु में वो कोई चालीस साल की थी और अपनी उम्र के लिहाज से निहायत खूबसूरत व्यक्तित्व की मालकिन थी। आगाशे ने उसे ब्लैकमेलिंग के एक बड़े घिनौने रैकेट से निकाला था जिसकी वजह से वो उसका बहुत एहसान मानती थी। आगाशे को उससे दो ऐतराज थे जिनकी वजह से उसकी हमेशा कोशिश उससे कन्नी कतराने की होती थी। एक तो वो बोलती बहुत थी, इतना बोलती थी कि बोलती ही चली जाती थी, दूसरे को मुंह खोलने तक का मौका नहीं देती थी। दूसरे, वो आगाशे से यारी गांठना चाहती थी जो कि अपनी मौजूदा उम्र में आगाशे को मंजूर नहीं था। हेलो, आगाशे प्रत्यक्षत मीठे स्वर में बोला, गुड मॉर्निंग।
वेरी गुड मॉर्निंग, रोज पद्मसी अपने सुडौल दांत चमकाती हुई बोली। कैसे हैं आप? Super, on top of the world, nothing to complaint. इधर कैसे? आजाद भवन में काम था। हो गया? हाँ, आप इधर कैसे? पुलिस हेडक्वार्टर गया था। जरूर कोई खास केस होगा। जाहिर है, अंजना निगम के कत्ल वाला केस ही तो नहीं? कैसे जाना? आगाशे हकबका कर बोला। यानी कि वही केस है। कैसे जाना मैडम? गैस किया। आजकल हार्ट केस तो वो ही है कैपिटल में। मिस्टर आगाशे नहीं भी कर रहे हैं तो आपको उस केस पर काम करना चाहिए। मेरी राय में अगर कोई उस केस को हल कर सकता है तो वो सिर्फ आप हैं। जर्रानवाजी का शुक्रिया मैडम, लेकिन मरने वाली मेरी सहेली थी। आप कहें तो मैं आपकी फीस भरने को तैयार हूं। नहीं नहीं, फीस की बात नहीं है। है भी तो कोई बात नहीं, बट you must investigate. आपको पता लगाना चाहिए कि वो जहर भरी चॉकलेटें दुष्यंत परमार को किसने भेजी। आप जरूर पता लगा लेंगे, मुझे गारंटी है। मैडम, ये आपकी महानता है कि आप मुझे किसी काबिल समझती हैं। Oh come on, don't be too modest, you are a great detective. इस बात से मुझसे बेहतर कौन वाकिफ है? आगाशे जबरन मुस्कुराया और वार्तालाप के तुरंत समापन की कोई तरकीब सोचने लगा। मेरा तो दिल हिल गया था बेचारी की मौत की खबर सुनकर। वो कह रही थी, बेचारी कितनी नौजवान थी, कितनी खूबसूरत थी, एंड हैप्पीली मैरिड टू। आगे सारी जिंदगी पड़ी थी एंजॉय करने के लिए, सब खत्म। ऊपर से किस्मत की मार देखिए, एक तरह से अपनी मौत के लिए वो खुद जिम्मेदार थी। जी, क्या फरमाया आपने? मैंने कहा एक तरह से अपनी मौत की वो खुद जिम्मेदार थी। वो कैसे? उस शर्त की वजह से जो कि उसने अपने हस्बैंड से लगाई थी। न वो शर्त लगाती, न वो शर्त जीतती और न वो चॉकलेट का डिब्बा उसके गले मधा जाता। लेकिन मिसेज अंजना निगम शर्त हार भी तो सकती थी। नहीं हार सकती थी। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसी शर्तों में तो हार जीत का फिफ्टी फिफ्टी चांस होता है। वो जीरो और हंड्रेड चांस वाली शर्त थी। वो ऐसी शर्त थी जिसमें अंजना हार सकती ही नहीं थी। मिसेज पद्मसी, मैं आपकी बात कतई नहीं समझ पा रहा हूं। जरा ठीक से बताइए आप क्या कहना चाहती हैं? बताती हूं। वैसे ये बात मैंने आज तक किसी को नहीं बताई है। आपको भी इसलिए बता रही हूं क्योंकि आप डिटेक्टिव हैं और ये मेरी दिली ख्वाहिश है कि अंजना के कत्ल के केस को आप अपनी तर्जनी उंगली के आधा इंच लंबे नाखून से उसने आगाशे की छाती को टहोका हल करें। मैं चाहती हूं कि आप, ओह madam, please come on with it already. शर्त की क्या बात है जो आपने किसी को नहीं बताई है? मिस्टर आगाशे, उस शर्त के मामले में अंजना ने अपने हस्बैंड को चीट किया था।
वो कैसे? अगर उसने ईमानदारी से काम लिया होता तो उसने वो शर्त लगाई ही न होती। बेईमानी से शर्त जीतना, वो भी अपने पति से, क्या कोई क्या बेईमानी की थी उसने? मर गई बेचारी, इसलिए कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन सच यही है कि मुझे उसकी वो बात अच्छी नहीं लगी थी। अब भी जब भी रात को सोने से पहले मुझे अंजना का ख्याल आता है तो। आप पहले ये बताइए कि उसने शर्त में क्या बेईमानी की थी? क्यों वो शर्त नहीं लगानी चाहिए थी उसे अपने पति से? कैसे चीट किया था उसने निगम को? Why Mister Agashe, are you in a hurry? No, not at all. मैं तो शाम तक यूं ही फुटपाथ पर खड़ा रह सकता हूं। आज मजाक कर रहे हैं। Mrs Padamsee, please for God sake, पहले शर्त की बात पर आइए। सस्पेंस से मेरा बीपी बढ़ा जा रहा है। क्यों नहीं वो शर्त लगानी चाहिए थी मिसेज निगम को? क्योंकि वो फिल्म उसने पहले ही देखी हुई थी। पहले ही देखी हुई थी? आगाशे अचकचा कर बोला। जी हाँ, लेकिन उस शुक्रवार दोपहर को तो वो उस फिल्म का पहला शो था। वो उस फिल्म के ऑल इंडिया प्रीमियर वाला दिन था। करेक्ट। फिर उस प्रीमियर शो से भी पहले वो फिर मिसेज निगम ने कैसे देखी ली? जरूर वीडियो कैसेट उपलब्ध होगा उसका। हरगिज भी नहीं। प्रीमियर से पहले अपराधी कौन का वीडियो कैसेट उपलब्ध नहीं था। प्रोड्यूसर की गारंटी है, डिस्ट्रीब्यूटर की गारंटी है। तो फिर प्रीमियर से पहले कैसे देख ली वो फिल्म मिसेज निगम ने? मैंने दिखाए। आपने दिखाए? हाँ। कब? प्रीमियर वाले दिन से दो दिन पहले। कहाँ? हाउस ऑफ सोवियत कल्चर में, जो फिरोज शाह रोड पर है। हाँ, वहां बुधवार को सोवियत एम्बेसी की ओर से इनवाइटेड गैदरिंग के लिए इसका एक शो हुआ था जिसकी कि किसी को खबर भी नहीं। मैं अंजना को खुद अपने साथ उस शो में लेकर गई थी। इस तरीके से उसे अपने हस्बैंड के साथ फिल्म देखने जाने से दो दिन पहले ही मालूम था कि फिल्म में कत्ल का अपराधी घर का चौकीदार था। अब आप बताइए, शुक्रवार को कातिल पहचानने की शर्त लगाकर अंजना ने क्या अपने हस्बैंड को चीट नहीं किया था? उसने बेईमानी से वो शर्त नहीं जीती थी? कह तो आप ठीक रही हैं। उस बेईमानी की वजह से बेचारी की जान गई। वो शर्त न लगाती, साफ साफ हस्बैंड को बता देती कि वो फिल्म उसने पहले ही देख ली थी, इसलिए उसे मालूम था कि कातिल कौन था, तो चॉकलेट के डिब्बे की स्टोरी ही न बनती। फिर अपने नाम आई जहर भरी चॉकलेटें दुष्यंत परमार खुद खाता और खुद जहनुम रसीद होता, जो कि वो नाक चाकर बोला, अच्छा ही होता। आगाशे सोच में पड़ गया। वो बहुत दिलचस्प रहस्योद्घाटन था, लेकिन उसकी अहमियत क्या थी? उसका इस्तेमाल क्या था? खुदाई इंसाफ हो गया बेचारी के साथ। वो कह रही थी, हस्बैंड से झूठ बोलने की सजा मिल गई उसको, लेकिन बहुत छोटे गुनाह की बहुत बड़ी सजा दी गॉड ने उसे। ये इंसाफ नहीं हुआ। अगर गॉड अपने हस्बैंड से झूठ बोलने वाली हर वाइफ को ऐसी सजा देने लगे तो कोई वाइफ ही न बचे।
उसने ऐसा झूठ क्यों बोला? क्या पता क्यों बोला? कैरेक्टर में ऐसी थी तो नहीं वो। इतनी भली लड़की थी वो। हस्बैंड से इंडिपेंडेंटली इतनी दौलतमंद थी, लेकिन फिर भी अभिमान तो छू तक नहीं गया था उसे। कुछ बीवियों को अपने पति को उल्लू बनाने में दिलचस्पी होती है। इसमें किसी बदनीयती का या किसी लाभ के लालच का हाथ नहीं होता। वो महज इस बात का यश लेने की ख्वाहिशमंद होती है कि उनका पति उनके बनाए बेवकूफ बना और यूं वो अपने को पति से ज्यादा सयाना साबित करके खुश होती है। Very well said mister Agashe, वो प्रशंसात्मक स्वर में बोली, जरूर यही बात होगी। या फिर, उसने एक नाटकीय खामोशी अख्तियार की। या फिर क्या? आगाशे उत्सुक भाव से बोला। या फिर अंजना को समझने में, उसके कैरेक्टर को पहचानने में मेरे से भूल हुई होगी। अब उसकी मौत के बाद उसके बारे में कुछ गलत सोचना मुनासिब तो नहीं होगा ना, मिस्टर आगाशे? हाँ, जन्नत नशीन लोगों के बारे में तो अच्छा अच्छा ही सोचने का दस्तूर है हमारी सोसाइटी में। You are right as usual mister Agashe. अब आप ये बताइए कि वो विलेन, वो दुष्यंत परमार भी तो जिम्मेदार है अंजना की मौत के लिए? ऐसा तो आपको नहीं कहना चाहिए मैडम। मैं जरूर कहूंगी, वो नाक चाहकर बोली, आप उस आदमी से कभी मिले नहीं मालूम होते मिस्टर आगाशे। मिले होते तो कभी उसे अंजना की मौत की जिम्मेदारी से बरी करने की कोशिश न करते। कोई इंसान है वो, हर वक्त किसी न किसी औरत के पीछे पड़ा रहता है, एक से आजिज आ जाता है तो पूरी बेशर्मी से उससे किनारा करके नई के पीछे पड़ जाता है। इतना कैरेक्टरलेस आदमी है कि तौबा भली। आप वाकई नहीं मिले उससे? नहीं। मुझे तो वो आदमी इतना खराब लगता है कि मेरा बस चले तो मैं भूचाल आ जाने के लिए या बाढ़ आ जाने के लिए या कोई तूफान आ जाने के लिए भी उसे ही जिम्मेदार ठहराऊं। इन हादसों पर कहीं इंसान का बस होता है मैडम? ना होता हो, लेकिन उनका किसी पर इल्जाम ठोकने की चाइस अगर मुझे हो तो मैं उस दुष्यंत परमार को ही चुनूंगी। आजकल वो आगाशे के और करीब, इतना करीब सरक आई कि दोनों के वक्ष छूने लगे। वो किसके पीछे पड़ा हुआ है मालूम? आगाशे ने इनकार में सिर हिलाया। वो तनिक पीछे हटा। मिसेज कापड़िया के तत्काल बीच का फासला फिर जीरो करती हुई वो बोली, सिल्वर किंग कहलाता है उसका husband. Filthy rich you know. मुझे कोई इल्म नहीं मैडम, अभी ताजी बात है ना, वन वीक ही तो हुआ है। विभा दासानी के हाथ से निकल जाने का गम गलत कर रहा है कमीना मिसेज कापड़िया के पहलू की पनाह में। पता नहीं दासानी कैसे अक्ल देने में कामयाब हो पाया अपनी गुमराह हुई बेटी को। लेकिन एक बाप के हक में तो ये अच्छा हुआ कि विभा का उस कमीने से पीछा छूट गया। You are right mister Agashe, आपकी राय में उसको अंजना निगम की मौत का कोई अफसोस होगा? आखिर वो इंस्ट्रूमेंट था उस मौत में। ऐसी खामखा की मौत का तो हर किसी को अफसोस होगा, उस कमीने को नहीं है, कतई नहीं है। आपको क्या पता? मुझे सब पता है। एक बात बताइए मिसेज पद्मसी, दो पूछिए। बात जरा नाजुक है, आप बुरा तो नहीं मानेंगी? क्या कहते हो मिस्टर आगाशे? मैं और आपकी बात का बुरा मानूंगी? आप जो कहना चाहते हैं बेहिचक कहिए। दुष्यंत परमार ने कभी आप पर डोरे डालने की कोशिश नहीं की? क्या कह रहे हो मिस्टर आगाशे? मैं तो ऐसी आदमी को पास भी न फटकने दूं। यानी कि ऐसी कोई बात नहीं? नहीं, कोशिश तो जरूर की होगी उसने। वो किस लिए? एक तो इसलिए कि वो आदत से मजबूर है, उसने अपना इमेज जो मेंटेन करना है। दूसरे आप उसकी तवज्जो की पूरी पूरी हकदार कैंडिडेट है। मैं, आप ही तो, आप खूबसूरत हैं, खुदमुख्तार हैं, सोसाइटी में आपका रुतबा है और ऊपर से दौलतमंद है। वो तमाम खूबियां तो हैं आप में जिनकी की दुष्यंत परमार को औरत जात में टोह रहती है। किसी चीज की टोह रखने से ही तो वो चीज अपनी नहीं हो जाती मिस्टर आगाशे। बिल्कुल सही फरमाया आपने। तो ऐसी कोई बात नहीं आपके और परमार के बीच? हरगिज भी नहीं। न पहले कभी थी? नेवर। फिर भी आप उससे इतनी खफा है। आगाशे एक क्षण ठिठका और धीरे से बोला, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपने अपनी तरफ से कोई कोशिश की हो जो कि उसने कामयाब न होने दी हो? Don't be silly mister Agashe. लेकिन now you are insulting me. Never. आपको अगर ऐसा लगा तो मैं सॉरी बोलता हूं। You need not be. और बताइए, कोई नया प्ले नहीं देखा? सभी देखे हैं। आप तो जानते ही हैं कि राजधानी की हर थिएटर एक्टिविटी की मैं एक्टिव पार्टिसिपेंट होती हूं। हाँ, आजकल संमिग्धा की बहुत तारीफ हो रही है, बार बार रिपीट शोज हो रहे हैं। वाकई इतना काबिल तारीफ है ये प्ले। मैंने इसका स्पेशल शो देखा था अंजना की मौत से एक दिन पहले। खुद डायरेक्टर ने इनवाइट किया था। आपने देखा? जी हाँ, देखा। कैसा लगा? भैया, शुरू में जो मंजली बेगम का विलाप वाला सीन था वो तो बहुत ही भैया था। मंजली बेगम के विलाप वाला सीन? वो उलझनपूर्ण स्वर में बोली। जी हाँ, मैंने वो सीन नहीं देखा। दरअसल मैं जरा लेट हो गई थी पहुंचने में। वो क्या है कि वो बड़े संकोचपूर्ण भाव से हंसी, लेट लतीफी मेरी आदत बन गई है, न चाहते हुए भी खामखा लेट हो जाती हूँ। होता है कभी कभी ऐसा भी। संविदा में भी मुझे याद है, मैं पूरे पंद्रह मिनट लेट पहुंची थी। एक बजे का टाइम था प्ले शुरू होने का और मैं पहुंची थी जाके सवा एक बजे। हो जाता है। मन ही मन आगाशे कुछ और सोच रहा था। जिस दृश्य का उसने जिक्र किया था प्ले के पहले आधे घंटे में तो वो था ही नहीं। अगर वो केवल पंद्रह मिनट लेट पहुंची होती तो तब तो उसने वो दृश्य देखा होता।
और मिस्टर आगाशे, जानते हैं उस प्ले के इंटरवल में क्या हुआ? इंटरवल में। मैडम, मुझे अब इजाजत दीजिए, मेरी कहीं की एक फिक्स टाइम अपॉइंटमेंट है और अभी लेट लतीफी मेरी आदत नहीं बनी। हाँ हाँ, फिर जोक मारा मिस्टर आगाशे, मैं आपसे फिर मिलूंगा। जरूर, any time, I will look forward to the meeting. लेकिन जाने से पहले एक बात कबूल करके जाइए कि आप अंजना निगम के कत्ल के केस की तफ्तीश कर रहे हैं। है तो सही ऐसा मैडम, लेकिन बराए मेहरबानी किसी से कहिएगा नहीं। सवाल ही नहीं पैदा होता। मिस्टर आगाशे, देख लीजिएगा, आप जरूर कामयाब होंगे, आप ही कामयाब होंगे इस केस में। Thank you madam, ऐसा होगा तो यकीनन आपकी दुआओं से ही होगा। I wish you all the best. Thank you, good night. Agashe तत्काल वहां से खिसका। आगाशे रीगल पहुंचा। अभी भी वहां अपराधी कौन ही लगी हुई थी और नून शो की बुकिंग खुली थी। उसने बालकनी की एक टिकट खरीदी और जाकर अपनी सीट पर बैठ गया। साढ़े बारह बजे फिल्म आरंभ हुई, जिसे कि आगाशे ने पूरी बेध्यानी से ऊँघते आंखते देखा। सवा दो बजे इंटरवल हुआ। आगाशे हाल से बाहर निकल आया। उसने नोट किया कि वो सिनेमा एक वन वे ट्रैफिक वाली चलती सड़क पर स्थित था और उसका कोई अपना टैक्सी या स्कूटर स्टैंड नहीं था। वहां से जनपथ वन वे ट्रैफिक के लिहाज से उल्टी तरफ था, यानी किसी वाहन द्वारा जनपथ पहुंचने के लिए या तो कनाट प्लेस का एक किलोमीटर का पूरा घेरा काटना पड़ता था और या फिर इरविन रोड के रास्ते टालस्टाय मार्ग पहुंचकर कनाट प्लेस वाले जनपथ के सिरे से एन विपरीत सिरे से वहां पहुंचा जा सकता था। तेज कदमों से चलता हुआ वो जनपथ पर इंडियन ऑयल की इमारत के सामने वाले लेटर बॉक्स पर पहुंचा और फिर वैसे ही चलता वापस रीगल पहुंचा। उसने घड़ी देखी तो पाया कि उस चक्कर में उसे पूरे सात मिनट लगे थे। जब वो हाल में वापस पहुंचा तो उसने पाया कि हाल की बत्तियां बुझ चुकी थी, अलबत्ता फिल्म का शेष भाग अभी शुरू नहीं हुआ था। हाल में उस घड़ी केवल एक डोम लाइट जल रही थी कि आगाशे जानता था कि तब बंद की जाती थी जबकि उस घड़ी दिखाई जा रही विज्ञापन फिल्मों का सिलसिला खत्म हो जाता था। तभी डोम लाइट बुझ गई। बाकी फिल्म के लिए वहां रुकने का उपक्रम उसने न किया। आगाशे शिवालिक क्लब पहुंचा। पिछले एक हफ्ते से लंच के वक्त वो हर रोज वहां होता था और हर रोज क्लब के किसी मुख्तलिफ मेंबर के साथ लंच करता था। यूं उसने दुष्यंत परमार की बाबत कोई जानकारी खोजने की भरपूर कोशिश की थी, लेकिन कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई थी। उसने हमेशा कोई ऐसा मेंबर चुना था जो कि दुष्यंत परमार से भली भांति परिचित होता था, लेकिन जब उसका चर्चा छिड़ता था तो या तो वो परमार की जाति जिंदगी से पूरी तरह से अनभिज्ञ निकलता था और या फिर वो चुप्पी साध जाता था। यूं अब तक सारा सिलसिला वक्त और पैसे की बर्बादी ही साबित हुआ था।
उसका उस रोज का लंच का साथी मुकेश निगम और दुष्यंत परमार दोनों को जानता था। दोनों को वो अपना जिगरी यार बताता था और जहर भरी चाकलेटों की कहानी और उनके साथ जुड़ी ट्रेजेडी से भी वो भलीभांति परिचित था। लेकिन इस बाबत बातचीत अभी जरा गरमाई ही थी। वो मुकेश निगम के बारे में अपने कोई उद्गार प्रकट करने की वाला था कि मुकेश निगम वहां पहुंच गया। उस पर निगाह पड़ते ही आगाशे का लंच का साथी खामोश हो गया। मुकेश निगम उसकी टेबल के काफी करीब से गुजरता हुआ बार की तरफ बढ़ा। तब तक आगाशे ने उसकी अखबार में छपी तस्वीर ही देखी थी। ये मुकेश निगम ही है ना? वो संदिग्ध स्वर में बोला। हाँ, वही है, उसका लंच का साथी धीमे स्वर में बोला, वही है। जब से बीवी मरी है पहली बार क्लब में आया है। क्या हालत बन गई है बेचारे की। आगाशे ने हमदर्दी से सहमति में सिर हिलाया। लग वाकई वो निहायत खस्ताहाल रहा था। उसकी रंगत पीली थी, बाल बिखरे थे, आंखों में उदासी थी और चेहरे पर थकान के भाव थे। यूं तो, आगाशे बोला, बीवी के गम में ये भी मर जाएगा। कोई बड़ी बात नहीं, उसका लंच का साथी बोला, बहुत मोहब्बत थी इसे अपनी बीवी से। जान छिड़कता था बीवी पर। बीवी का कातिल ही पकड़ा जाए और अपनी करतूत की सजा पा जाए तो बेचारे को कोई तसल्ली मिले। तुम तो इसे अपना जिगरी यार बता रहे थे, इसने तो करीब से गुजरते वक्त तुम्हारे से हल्लो तक नहीं की। हलकान है न बेचारा, कुछ देख के भी नहीं देखता, कुछ समझ के भी नहीं समझता। सदमे ने मती हर ली है बेचारे की। आगाशे इसी नतीजे पर पहुंचा कि उस शख्स की मुकेश निगम से कोई बहुत ही मामूली वाकफियत थी और दुष्यंत परमार से शायद उतनी भी नहीं थी। अतः उससे कोई जानकारी हासिल होने की उम्मीद करना वक्त की मुकम्मल बर्बादी के अलावा कुछ न था। उसने खामोशी से लंच किया। बाकी जितनी देर वो क्लब में ठहरा, रोज पद्मसी से हुआ उसका वार्तालाप उसके जेहन में टेप रिकॉर्डर की तरह बजता रहा। उस वार्तालाप की एक बात तो उसके जेहन से निकल ही नहीं रही थी। मरने वाली ने शर्त की बाबत अपने पति से झूठ क्यों बोला? जब वो अपने लंच के साथी से रुखसत लेने की तैयारी कर रहा था तो एकाएक बिजली की तरह उस सवाल का जवाब उसके जेहन में कौर था। ओह माय गॉड, उसके मुंह से निकला। क्या हुआ? उसका लंच का साथी हड़बड़ा कर बोला। कुछ नहीं। आगाशे तत्काल उठ खड़ा हुआ, फिर मिलेंगे, नमस्ते। जीती रह पट्टी। मन ही मन रोज पद्मसी को बधाया देता हुआ आगाशे वहां से विदा हुआ था। पहली बार उस औरत के मुंह से कोई काम आने वाली बात निकली थी। वो बाकी का दिन आगाशे का बहुत ही ज्यादा व्यस्तता में गुजरा।